जी अस्सलाम वालेकुम कैप फाइव lecture 54 start करें। चलो यार एक सवाल करते हैं। होमवर्क में कोई सवाल नहीं दिया था? पास पेपर क्वेश्चन वन कर लेना। I S forty one के एम सी क्यूज में कोई मसला आया हो? नहीं? अच्छा पास पेपर का क्वेश्चन वन कर लेना आज। किधर है ये? पास पेपर का question one page number four double three. ये वैसे कल भी आप होमवर्क में कर सकते थे, बहरहाल आज कर लेना। ओके, पेज फोर फोर्टी पे, फोर डबल थ्री कहाँ से आ गया? फोर फोर्टी पे यार, पेज फोर फोर्टी पे पास पेपर का question one. That is your homework. Past paper का क्वेश्चन टू ना इंशाल्लाह मैं कभी जनवरी के एंड या फरवरी में करवाऊंगा, तो इसको भी टच नहीं करना, इसके फाइनल अकाउंट वगैरह पढ़ के ना फिर ये होगा। दो ही पास्ट पेपर के सवाल हैं इसके। अच्छा आज यार एक सवाल करें आज क्वेश्चन बैंक का, पेज नंबर फोर थर्टी थ्री। नहीं ये तो प्रैक्टिस के हैं, क्वेश्चन बैंक के आगे होंगे। गोहर वाला सवाल है, गोहर वाला एक, हाँ page four forty three. Gohar Limited, a listed company, is engaged in the chemical, soda ash, polyester, paints and pharma businesses. Results of each business segment for the year ended 31 March 2015 are as follows. Business segments: chemical, soda ash, polyester, paints and pharma. Sales आ रही हैं, ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा है, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस आ रहे हैं, एसेट्स आ रही हैं, लाइबिलिटीज आ रही हैं। यार हमें ना वो जो प्रॉफिट्स होते हैं वो प्रॉफिट्स ग्रॉस नहीं चाहिए होते हैं, हमें नेट प्रॉफिट चाहिए होता है। तो अब ना हमें, अगर मैं कहूँ खुल खुला के बात करूँ तो हमें ना एक कॉलम चाहिए प्रॉफिट्स का। कौन सा कॉलम चाहिए? प्रॉफिट्स का। वो कैसे निकलेगा? अगर मैं इसको कहता हूँ ए और इसे कहता हूँ बी, तो फिर प्रॉफिट निकलेगा ए माइनस बी, यानी ग्रॉस प्रॉफिट में से खर्चे में क्या कर दूं, माइनस कर दूं। अभी इनको छोड़ो ना बीच में, ग्रॉस प्रॉफिट में से खर्चे माइनस कर दूं तो मेरा क्या आ जाएगा बोलो, नेट प्रॉफिट। तो बताओ यार one one zero one minus sixty three, बस समझ आ गई ना? तो व्हाइट बोर्ड पे ही करते हैं सोल्यूशन में, समझ आ गई? What ever it may be, लेकिन ये कॉलम पेपर में डालने की यहाँ जरूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट आपको दे रहा था कि एक कॉलम और डाला होता तो हमारा काम जरा आसान हो जाता। आपको याद है ना कल के सवालों में प्रॉफिट्स दिए हुए थे, आज उसने प्रॉफिट्स जो है वो, हाँ अच्छा यार, अ, एक बार याद रखना, लाइबिलिटीज़ की बेस पे ना हमने कोई डिसीजन नहीं लेना, तो इसलिए लाइबिलिटीज़ को भी मैं इग्नोर करूंगा।
यस
जो 10% टेस्ट था ना वो मुझे भी अभी तक याद है, 10% एक टोटल सेल पे लगना था, एक 10% टेस्ट लगना था प्रॉफिट्स पे, और एक 10% टेस्ट लगना था एसेट्स पे। तो लाइबिलिटीज़ पे कोई 10% टेस्ट नहीं लगता। देखो इस तरह तो ना खत्म होने वाली स्टोरी है, स्टैंडर्ड तो जितना मर्जी लंबा कर लो, स्टैंडर्ड वालों ने लाइबिलिटीज़ पे टेस्ट नहीं मांगा, टेस्ट सिर्फ तीन चीज़ों में मांगा, 10% total sale, total sale, external sale नहीं, 10% ऑफ टोटल सेल या 10% ऑफ प्रॉफिट्स या 10% ऑफ Assets.
of total sale profit assets.
और एक और टेस्ट एंड पे लगता है, वो होता है 75%। यार कितनी देर हो गई रिकॉर्डिंग शुरू हुई, मुझे पता होता ना उसके मुताबिक। कितने? 4 मिनट हो गए हैं, यानी कि इधर 35 मिनट शुरू ही है। ठीक है चलो शुरू करो कल की तरह सवाल।
Liability को फिलहाल इग्नोर कर देंगे।
हाँ लाइबिलिटीज को फिलहाल इग्नोर करेंगे। आ, चलें जी, पॉइंट वन मुझे पढ़ना पड़ेगा और इंशाल्लाह इस सवाल में ना डिस्क्लोजर बनाने हैं, तो उसके लिए मैं वेट करूंगा। कल आप घरों से तैयार होके आए, डिस्क्लोजर कल बनाएंगे, डिस्क्लोजर आज नहीं बनाएंगे। अच्छा इसमें ना sale include inter segment sale by chemical to polyester and soda ash amounting to इतने एंड इतने। अच्छा ये सारा मैं काट रहा हूँ at a contribution of 30%। ये सारा इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। ये है for the purpose of, uh, disclosures. जी मुझे पहली बात बता दो यार, सेल इंक्लूड आपस की sale
yes sir.
by chemical to sale include.
इसमें शामिल है।
तो मोहतरम आप बता दो ये टोटल सेल है, एक्सटर्नल सेल है, इंटरनल सेल है?
टोटल सेल
टोटल सेल है। सेल इंक्लूड, सेल में पड़ी है, सेल में पड़ी है, देखना आपस की सेल, केमिकल टू पॉलिएस्टर आपस की सेल, सेल में पड़ी है केमिकल टू सोडा ऐश की सेल। और ये तो ऑब्वियसली यार आपको पता होगा कि केमिकल ने पॉलिएस्टर को चीजें बेची हैं और केमिकल ने सोडा ऐश को चीजें बेची हैं। पॉलिएस्टर बनाने के लिए शायद केमिकल की जरूरत पड़ती है और सोडा ऐश बनाने के लिए शायद केमिकल की जरूरत पड़ती हो, तो इसलिए केमिकल इन्होंने अंदर से ले लिया। तो केमिकल सेलर है, बायर कौन है? पॉलिएस्टर। और केमिकल सेलर है और बायर कौन है? Soda ash. Chemical की सेल में शामिल हैं, इस 1790 में मसला है सिर्फ, केमिकल की सेल में शामिल है सेल टू and sale to soda.
यस सर और Soda.
इस 1790 के अंदर सेल टू पॉलिएस्टर पड़ी हुई है यार।
Yes sir.
लेकिन ना अब इस, इस एंगल से ना सोचना कि इनकी परचेजेस में भी मसला होगा। अब ये परचेजेस तो हमारे दी ही नहीं, परचेजेस का हमें काम ही नहीं, परचेजेस को नहीं छेड़ना आपने, बस सेल को।
गिवन ही नहीं है हमारा काम ही
क्लियर?
Yes.
चलें जी, आप बता दें सेल कितनी है केमिकल की?
One seven nine zero.
1790। उसमें किस किस की सेल पड़ी हुई है? पॉलिएस्टर की और soda ash की।
Soda
इंशाल्लाह अभी इसको सेट कर लेते हैं, कुछ करने की जरूरत नहीं अभी। लेकिन ये डिसीजन दे दो, सेल इंक्लूड आपस की सेल से एक बात पक्की हो गई है कि ये टोटल सेल है। ये पेपर में बात लिखनी बड़ी जरूरी है ताकि हमें समझ आ जाए। ये टोटल सेल है। चलें जी शुरू करें। पहले क्या करना है यार, आंसर में जगह छोड़ देनी है कि रिपोर्टेबल ऑपरेटिंग सेगमेंट कौन से हैं।
फिर working one.
मैं आपको बरमला ये बात कह रहा हूं कि मैं आपको 10 मिनट ज़ाया करने लगा हूं, तो सारा काम जो कल किया था वो कर रहा हूं। हालांकि दो सवाल रिवीजन के तौर पे कर लिए थे, तीसरा सवाल कर लेते हैं, रिवीजन हो जाएगी। वर्किंग वन प्रैक्टिस करें बस। वर्किंग वन जी, कौन कौन से कॉलम डालते थे यार हम, किसी को याद हो? External sale, internal sale, total sale, Profit, loss या एसेट्स, बस लाइबिलिटीज वगैरह नहीं।
External sale, internal sale, total sale, profit and loss.
बताओ जी कौन कौन से column? External sale, internal sale, inter segment sale भी होती है ये इंटरनल सेल।
Internal sale,
अच्छा आगे कौन सी सेल? टोटल सेल, आगे
profit,
profit या लॉस
और
और एसेट्स, बस खत्म। चलें जी, आ, उनके नाम बता दें।
Chemical,
chemical, soda ash,
soda ash, polyester, paints,
polyester, आगे
paints,
paints, pharma,
paints और
pharma, total, total,
pharma और total. Clear? चलें जी, let's start. अच्छा वो उसमें पढ़ा है। ये, ये कौन सी सेल है?
total sale.
Total sale है ना ये, तो फिर नीचे वाली लाइनें भी रहने दो जरा, नीचे वाली लाइनें भी रहने दो, पहले टोटल सेल लिख लो, गलत ना लिखवाना कोई चीज।
Yes, sir. Total sale लिखते हैं।
One seven nine zero Two one six, देखते रहो उधर से।
Nine zero two one six. ठीक है sir. Double two seven
double two seven
two four seven two five two.
two four seven Two five two, total रहने दो अभी, टू फाइव टू। क्या ये आ गई जी टोटल सेल, ये आ गई हमारी टोटल सेल। अब हमें क्या चाहिए? अब हमें चाहिए एक्सटर्नल और इंटरनल अलग अलग, ठीक है। तो आगे जाने से पहले एक्सटर्नल इंटरनल अलग अलग कर लेते हैं।
केमिकल की सेल में आपस की सेल शामिल है जो इसने पॉलिएस्टर और सोडा को की 28 और 10। 28 और 10 कितने मिलियन होता है? 38 मिलियन। अब आपको सोडा एश पॉलिएस्टर को छेड़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये उनकी परचेजेस में गई हुई है, उनकी परचेजेस वगैरह छोड़े, बस सिर्फ केमिकल की सेल में मसला है। केमिकल की सेल में मसला है और हम इधर परचेजेस से नहीं खेल रहे, सेल से खेल रहे हैं। केमिकल की परचेज में सेल में मसला है, तो सेल में कितना मसला है? 38। क्या मैं इधर लाइन लगा सकता हूं?
Yes sir.
कोई आप मुझे बता सकते हैं कि एक्सटर्नल और इंटरनल को जमा करें तो टोटल आएगी?
One seven five two.
तो आपको अकाउंटिंग का एक रूल पता होगा कि इधर मैं लिख दूं 3 और इधर लिख दूं 5, तो इधर 2 प्लस 3 5 आएगा।
Yes sir.
इसका मतलब है अगर मैं 5 से 2 पे पहुंचना चाहूं तो 5 माइनस 3 2 आएगा।
Yes.
तो 1790 माइनस 38,
One seven five two.
17, ये बैलेंसिंग निकली है 1752।
Five two.
और ये टोटल क्वेश्चन में गिवन थी, टोटल क्वेश्चन में गिवन थी, एक्सटर्नल बैलेंसिंग निकल आई है।
बाकी इंटरनल है नहीं एक्सटर्नल सारे।
बाकी डिपार्टमेंट्स में ये मसला नहीं। ओके नेक्स्ट जी आगे चलें। और किसी की इंटरनल सेल आपस की?
No sir.
चलें जी, क्या जवाब आ रहा है?
टोटल
एक्सटर्नल, एक्सटर्नल में तो वही जवाब आएगा,
Two one six.
216,
दो सौ सत्ताईस।
216, 227,
दो सौ सत्तर।
सैंतालीस।
247 और 250। टोटल करने की भी जरूरत नहीं, छोड़ो परे। अच्छा प्रॉफिट चाहिए यार, एक ना मैं लाइन छोड़ रहा हूँ, एक लाइन खाली छोड़ रहा हूँ, इसलिए मैं प्रॉफिट्स निकाल लूँ। ग्रॉस प्रॉफिट कितना है? वन वन, खर्चे 63, 1101 minus 63,
Zero seven. Sixty three. One zero three eight.
1038। ये ना पेपर में इस तरह छोटी सी वर्किंग नीचे करते रहना जी। ग्रॉस प्रॉफिट बोलें 117 minus 57,
One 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 seven. Fifty seven. Sixty.
60।
Forty eight.
एक बार देख लो इधर से कैसे आ रहे हैं। ग्रॉस प्रॉफिट में से खर्चे माइनस करें तो नेट प्रॉफिट आ जाएंगे।
जी आगे बोले।
Eight
Forty eight twenty three
minus जी
twenty five.
आगे बोले।
Twenty six minus sixteen.
कितना?
Twenty six sixteen.
हाँ हाँ जी आगे।
Ten. Thirty one minus twelve.
हाँ जी
Nineteen. Thirty one minus twelve. Nineteen. One nine.
होगा होगा।
जी सर.
आगे चलें जी।
Assets.
Six thirty seven.
Assets वो तो गिवन है।
Six thirty seven triple four double one five one two seven one three two.
चलें जी आगे चलें। अब अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं यहाँ से कुछ मिटा दूं क्योंकि मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। And that is this one. ये ये तो बस यहाँ तक पहुंचने का तरीका था ना, जैसे क्रीम गाड़ी के ऊपर आप आते हो, इधर Cream गाड़ी पर रवाना कर देते हो, वो यहाँ तक पहुंच गए, बस अब हमें क्या उससे।
Yes sir.
तो ये ये जो फिगर्स थी इनसे अब हमें क्या करना, हमने यहाँ तक पहुंचना था। अब मोहतरम मुझे ब्लू मार्कर था, रेड मार्कर था, पहले यूज़ किया था, पहले रेड मार्कर यूज़ किया था, अब मुझे नहीं पता कौन सा किया था। बहरहाल पहले रेड मार्कर यूज़ किया था। रेड मार्कर अगर आपने पहले यूज़ करें ना तो तीन स्टार लगाएंगे।
Ji
working to के लिए तीन स्टार, और जब वर्किंग थ्री कराऊंगा ना तो फिर एक स्टार लगेगा।
Yes sir.
तो अभी वर्किंग टू के लिए तीन स्टार लगवा दें, कहाँ कहाँ लगवाने हैं। एक स्टार लगेगा टोटल सेल पे,
Total sales total profit पे
ji
वो भी निकालना है हमने, total profit ही निकलेगा।
total profit
इधर प्रॉफिट्स और लॉसेस में से हायर के चक्कर में नहीं पड़ने की जरूरत, आज तो Profits ही काफी हैं जी।
Total asset. Total asset.
Profits को ही जमा कर लेंगे और साथ तो कल जो स्टार नीचे लगा हुआ था आज वो ऊपर आ गया है, वो क्या सितारा होगा जो नीचे से ऊपर।
Total asset.
अच्छा जी, तो अब मोहतरम टोटल कर ले, शुरू से शुरू करें। एक्सटर्नल का टोटल मारो
two six nine four
Two six nine four.
Two six nine four, इसका thirty eight जी,
इसका thirty thirty eight two seven three two three two
two seven three two. Next इन सबका टोटल मारे
double one five five
double one five two. आगे इसको आपने क्लोज करना, अच्छा क्लोज कर दो, टोटल सेल है ना, आगे कहीं यूज नहीं होनी।
one four double
बहरहाल
one four double five double five
one four double four done.
Yes sir.
अच्छा यहां तक कर ले नोट।
चलो जी आगे, काम खत्म हो गया, अल्लाह का शुक्र है। यहाँ तक वर्किंग टू अब जल्दी से हो जाएगी।
Ten percent.
Working to का नाम
Ten percent.
Ten
ten percent Test, किस किस के ऊपर?
S.
Ten percent of
ten percent of total sale
Total sale.
total
sale
Sale.
sale Ji, ten percent of total sale.
Ten percent assets.
Total sale कितनी है?
two seven
to seven three, यानी ये तीन स्टार वाली फिगर्स अब आगे लेके जानी है।
yes
two seven
Three two.
three two
three to कितनी आ गई?
Two seventy three.
Two seventy three point two. Clear?
Yes.
आगे चले। Ten percent of one one five two, ten percent of किसका? प्रॉफिट्स का। Ten percent of one one five two
Triple one five point five.
और ten percent of Assets ji
Total assets. One forty five. One forty five point five.
One forty five point five. चलें जी, अब ना वो, अब ये एक दो तीन चार पाँच, यार अब ये पांचों यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, तो छोड़े परे, अब तो बड़े हो गए हैं।
Yes.
ये सब जो है वो लिख लेंगे।
अब आप देख लें, अब बच्चों वाला काम तीसरी चौथी क्लास वाला, 273 से बड़ी फिगर्स आइडेंटिफाई कर लें। 273 से बड़ी फिगर्स एक
ये है। नहीं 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 कोई नहीं।
ये नहीं है।
कोई भी नहीं है, चलो ठीक है फिर खाली ये केमिकल।
केमिकल
तो क्या केमिकल एक बड़ा डिपार्टमेंट है हमारा? क्या मैं कह सकता हूँ केमिकल अच्छा खासा सेल कर रहा है, अच्छी खासी सेल कर रहा है, तो ये यूजर को बता दें फिर केमिकल्स के बारे में।
Yes. Yes.
sir reporting
आगे चलें, रिपोर्टेबल है ये केमिकल। अच्छा प्रॉफिट्स कितने हैं जी? One point two, one one five point two, एक सौ पंद्रह, ये तो काफी बड़ा है
one one five ठीक है।
Yes.
Chemical.
लिखा।
अगेन सिर्फ कौन सा आइडेंटिफाई हुआ? केमिकल्स। दोबारा लिख लें केमिकल, हालांकि वैसे ऊपर आइडेंटिफाई हो गया था लेकिन फिर भी लिखें केमिकल्स। आगे चलें,
total assets one four
total assets कितने हैं जी? 145।
one
तो 145 से ज्यादा एक दो और बस।
दो
केमिकल और soda ash,
Yes.
Chemical soda ash. Clear?
Yes.
बात यहां पे रुकेगी नहीं जी, आगे चलेगी बात। Working number 3, 75%
Three three eight five two
external
external
sale
sale
sale Test.
S.
Clear?
Yes.
या जो वर्किंग थ्री है ना, एक बात याद रखना, वर्किंग थ्री में आपकी आंखें ना यहाँ होनी चाहिए, External sale, ये आंख आपने देखनी है मेरी, एक्सटर्नल सेल, बस।
Yes.
इनके अलावा एक फिगर भी आपने नहीं देखनी, ना इंटरनल ना टोटल, एक्सटर्नल सेल। ओके, अब सिर्फ मेरे लिए ये वाला कॉलम रेलेवेंट है, लेकिन आप इसको छोड़ो यार, 75% टेस्ट को छोड़ो, मुझे एक्सटर्नल सेल बताओ किस किस की,
Chemical soda
chemical की और सोडा ऐश की। हाँ बस Chemical की और
Yes, sir.
soda
soda ash की एक्सटर्नल सेल बताओ। केमिकल की एक्सटर्नल सेल, केमिकल की external sale 1752, soda ash की external sale
One seven five two. Two one six.
216, total
one nine six eight
1968।
Divide
अच्छा जी, अब इस टेस्ट का नाम बताएं। 75% percent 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 External sale test, इसका 75% आपने लेना है।
External sale test.
तो लेट्स 75% इसका नहीं लेना, टेस्ट लगाना है 75%। 1968 को पकड़ें और ये जो मैंने ब्लू मार्कर से हाईलाइट किया ना 2695, यानी देखो ना, देखना इधर, ये वाली सेल और ये वाली सेल इस टोटल का कितने फीसद बन रही है ये देखना है बस।
Yes, sir.
ये दोनों सेल्स इस टोटल सेल का कितने फीसद बन रही है। टोटल सेल कितनी है? टोटल सेल से मुराद, टोटल सेल से मुराद मेरी टोटल सेल नहीं है, टोटल सेल से मुराद एक्सटर्नल सेल का टोटल है।
Total external sir.
2694 जी इंटू 100।
Seventy three percent.
Three point three.
सब्र करना पड़ेगा, यानी थोड़ा काम करना पड़ेगा, ये नहीं कि शुक्र करके रिलैक्स हो जाए, थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। क्या करें, एक और डालें, कोई तीसरा डलवा दें यार, कोई तीसरा ऐसा डलवा दें जिसकी एक्सटर्नल सेल बाकी जो बच गए हैं उनमें सबसे ज्यादा हो, तो इनको तो छुपा दें।
Yes, sir.
अब ये तीनों देखें, 227, 247, 252, इन तीनों में से, इन तीनों में से सबसे ज्यादा सेल किसकी है? तो फार्मा डाल के ट्राई करते हैं, लग रहा है 75% में पहुंच जाए। 75% पे पहुंचाने की कोशिश करनी है। फार्मा कितना है?
Two five two.
Two five two.
252। किस में डालूं, ऐड करूं?
Total
1968 में, 1968 में Triple two
Triple two zero.
zero.
Zero. अगर मैं इसमें डालूं तो जरा ये देखो ना यार, साइड पे साथ साथ एक चेकिंग तो करनी है ना, ये तो टोटल चल रहे हैं, साइड पे टच चेकिंग मारे, divided by 2694 into Is equal to
Yes, sir. Two six nine four. Multiply by hundred.
Eighty two percent.
Eighty two point four.
82%। अब आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस खत्म।
अब बता दें, एक और सेगमेंट आइडेंटिफाई हो गया जिसको रिपोर्टेबल करना है। किसको? ताकि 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 कम से कम हमारी पिछहत्तर फीसद सेल तो लोगों को पता चले ना।
जी सर।
हमारी पिछहत्तर फीसद सेल ही अगर लोगों को पता ना चले तो हमने खाक डिस्क्लोजर बनाने हैं। खाक में उड़ गए। अच्छा बनाए जी। ओ बोलो reportable reportable operating segment, reportable operating segment.
Reportable operating segment.
चलें जी बताएं।
Chemical.
Reportable operating segment कौन सा?
Chemical.
Number one Chemical,
Chemical. Soda ash. Pharma.
Soda ash और Pharma.
Pharma. Pharma.
यार ये होमवर्क के सवाल में ना एक मसला आएगा। होमवर्क के सवाल में ना हद होगी यार, हमने बाईस तेईस मिनट लगा दिए हैं तो रिवीजन करनी थी हमने सिर्फ। अच्छा, होमवर्क के सवाल में एक मसला आएगा। होमवर्क के सवाल में ना उसने रीजंस मांगे हुए हैं कि रीजंस क्या हैं, इनको आपने क्यों बनाया रिपोर्टेबल ऑपरेटिंग सेगमेंट। तो मुझे रीजंस बताना शुरू करो। रीजंस, रीजंस मैं ना तीनों के अलग अलग लिख देता हूँ आपको।
Yes sir.
Chemical की रीजन बताओ, केमिकल को क्यों बनाया
वो sir
Two seventy three, two seventy three percent ज़्यादा था ऑफ टोटल
बताओ ना। टेन परसेंट सेल का टेस्ट जो है, टोटल सेल का टेस्ट, ये टेन परसेंट टोटल सेल की वजह से टेन परसेंट टोटल सेल का टेस्ट इसकी रीजन है। और क्या रीजन है? टेन परसेंट प्रॉफिट वाला टेस्ट भी इस पे लग रहा है। रीजंस बता रहा हूं। टेन परसेंट, वैसे तो एक टेस्ट में भी ना ये बन जाए तो वही काफी होता है कि एक टेस्ट में भी केमिकल आ जाए, जैसे सोडा ऐश सिर्फ एक ही दफा आया, फिर भी हम इसे रिपोर्ट इस काबिल बना रहे हैं, इसको रिपोर्ट करना है।
प्रॉफिट।
और केमिकल की एक और वजह भी थी कि केमिकल के एसेट्स भी थे और केमिकल का प्रॉफिट भी था। टेन परसेंट प्रॉफिट टेस्ट और ten percent
of acid
Acid.
Asset test. तो अगर आपसे कोई पूछे कि यार केमिकल को क्यों बनाया है, क्यों chemical को क्यों निकाल, क्यों बनाया है केमिकल को, आप कहेंगे केमिकल को इसलिए बनाया है कि उसकी सेल टेन परसेंट ऑफ cell से ज्यादा है, उसके प्रॉफिट्स भी टेन परसेंट से ज्यादा हैं, उसके एसेट्स भी अच्छे खासे हैं।
ten percent of
सोडा ऐश को क्यों बनाया है? आ, सोडा ऐश को बनाने की वजह यह है कि उसके एसेट्स अच्छे खासे हैं। उस पर कौन सा टेस्ट लगा है?
Acid test.
ten percent acid.
Ten percent asset test. ठीक है, रीजन समझ आ रही है?
Yes sir.
Reason तो यहाँ अगर आप साथ साथ लिखते रहे तो रीजन तो समझ आ जाएंगे। फिर पॉलिएस्टर को क्यों बना दिया? उसके सारे ten percent test fail थे, टेन परसेंट टेस्ट तो फेल थे, क्यों बना दिया?
Seventy five percent external
पॉलिएस्टर नहीं, pharma, pharma, pharma को क्यों बना दिया?
seventy five percent external seventy five percent.
क्योंकि sale Below
seventy five percent external sale test की वजह से, seventy five percent external sale test. मैं ये रीजन है हल्की फुल्की अगर मांग ले, पास पेपर के क्वेश्चन वन में उसने मांगी हुई है। लास्ट क्लास में हमने ये बात नहीं की थी, हो सकती थी।
चलें जी, अब आप बता दें कि केमिकल किस वजह से रिपोर्टेबल बना। माशाल्लाह इसकी सेल भी ज़्यादा थी, इसके प्रॉफिट भी ज़्यादा थे, इसके एसेट भी ज़्यादा थे। ये सादा सी बात हो गई जो हमने ऊपर लिख दी। अबे सोडा ऐश क्यों बना रिपोर्टेबल? यार उसकी सेल और प्रॉफिट तो ज़्यादा नहीं थे, लेकिन उसके एसेट अच्छे खासे ज़्यादा थे, ये रीज़न है। और फार्मा क्यों बना? ना उसकी सेल ज़्यादा थी, ना प्रॉफिट ज़्यादा थे, ना एसेट ज़्यादा थे। वो 75% टेस्ट ओवरऑल डाला तो उसके अंदर वो जकड़ा गया। लो जी, सवाल की पहली रिक्वायरमेंट खत्म हो गई यार, लाओ इधर। Done. Determine the reportable segments of Gohar Limited. सवाल की पहली रिक्वायरमेंट खत्म हो गई, दूसरी इंशाल्लाह कल बनानी है, लेकिन दूसरी ना मैं शुरू कर दूंगा थोड़ी सी। Show these reportable segments, reconciliation कल बनाएंगे, लेकिन आज शो करेंगे हम यूजर्स को, तो ये इंशाल्लाह आज हम शुरू करेंगे नोट में। तो नोट का थोड़ा सा हिस्सा बनाएंगे। अब ना एक इस सवाल को मैं यहाँ पे पॉज कर रहा हूँ और पॉज करके थोड़ा थ्योरी की तरफ स्विच कर रहा हूँ। तो let us come on theory. White board पे सारा खुला हुआ है। थ्योरी, थ्योरी में आ जाएं जी, सेगमेंट रिपोर्टिंग, पहला सफ़ा, पेज नंबर 427। सारी बातें आपने ऑलमोस्ट पढ़ी हुई हैं। लें जी, ये दो नई बातें आपके लिए कि segment reporting is required for an entity. Segment reporting page number कौन सा है?
Four two seven.
Four twenty seven.
Segment reporting is required for an entity whose debt or equity is listed on public securities market. Pakistan में कौन सी है public securities market? Stock exchange. Segment reporting is required for an entity whose debt or equity is listed on a public securities market. Sir ये शेयर्स तो सुना था सिक्योरिटी मार्केट में जाते हैं, ये डेट भी सिक्योरिटीज मार्केट में जाता है। भाई सब्र कर लो, एक स्टैंडर्ड हमारा I F R S 9 आएगा, उसमें इसकी बात कर लेंगे, कोई मसला नहीं। फिलहाल आप इस बात को रट्टा नहीं मारना, जहन में रख लो, क्योंकि स्टैंडर्ड में पैरा 2 में दी होगी। Segment reporting is required for an entity whose,
Eight और एक
whose वाली तो तुक नहीं बनेगी ना, ये, ये एंटिटीज डेट तो कटेगा ना, तो डुप्लीकेशन हो गई है। आप पढ़ो, segment reporting is required for an entity whose, who, who are in process, समझ लो,
क्रॉस हो गया। Yes sir.
who are in process of becoming quoted.
Four.
Clear? तो बता दें जी सेगमेंट रिपोर्टिंग किन किन के लिए करनी है। नंबर 1,
Quoted on Quoted on public stock exchange में
इधर लिखा रहने दो एंटिटी ऊपर हुज से मिला के ना पढ़ो, बात आसान सी है, छोड़ो। जो लोग स्टॉक एक्सचेंज के अंदर अपने आप को लिस्ट करा चुके हैं उन पे भी ये स्टैंडर्ड लगेगा। जो स्टॉक एक्सचेंज पे अपने आप को लिस्ट करवाने जा रहे हैं उन पे भी ये स्टैंडर्ड लगेगा। क्लियर?
Yes.
अजीब सी बात, मिठाई बांटी जा रही थी, मिठाई बांटी जा रही थी, मिठाई बांटी जा रही थी, आवाज लगी शादीशुदा लड़के आ जाएं, शादीशुदा लड़के आ जाएं, मिठाई बांटी जा रही है, शादीशुदा लड़के भागे भागे गए, आ जाओ आ जाओ भी मिठाई बांटी जा रही है, अच्छा चलो वो भी आ जाओ जिनकी एक दो महीने में शादी होनी है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, वो भी आ जाओ, वो भी आ जाओ, who are in the process of, who are in the process of, जिनकी होने वाली है वो भी आ जाओ, वो भी आ जाओ, वो भी आ गए। और कुछ आ गए कि हमारा तो कोई प्रोग्राम नहीं, घर वालों ने अभी तक कोई लिफ्ट नहीं कराई, कोई तीन चार साल तक हमें तो नहीं नजर आ रहा, तुम भागो। तो आप बता दें वो कंपनीज जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो चुकी हैं, शादी करवा, सॉरी, वो कंपनी जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो चुकी हैं उन पे भी स्टैंडर्ड लगना है।
जी।
जो लिस्ट होने,
जा रही
जा रहे हैं।
समझ आ गया आप कॉन्सेप्ट, जो लिस्ट होने जा रही हैं उन पे भी लगना है, और जो लिस्ट हुई नहीं हुई और ना जाने का प्रोग्राम है अभी कोई, उन पे ये स्टैंडर्ड नहीं लगना।
पे नहीं लगी।
तो अब मैं आपसे, ऐसी कोई प्राइवेट कंपनी है उस पर स्टैंडर्ड लगना है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं प्राइवेट कंपनी पे स्टैंडर्ड लगना?
रजिस्ट्री नहीं है।
क्योंकि वो स्टॉक एक्सचेंज में ना लिस्ट हुई है ना लिस्ट होने जा रही है। लेकिन एक पब्लिक कंपनी है जो ना स्टॉक एक्सचेंज गई है ना जा रही है, पब्लिक है, हाँ कभी चार पांच साल बाद जा सकती है, उस पर भी नहीं लगना ये स्टैंडर्ड। यानी उनको ना जरूरी नहीं है सेगमेंट रिपोर्टिंग का स्टैंडर्ड लगाना। तो सेगमेंट रिपोर्टिंग का स्टैंडर्ड बात यह है कि बड़ी बड़ी कंपनीज को लगाना होता है जिन्होंने स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्टिंग करवाई हुई है। जैसे हमने वो पैकेजेस का देखा था, पैकेजेस स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है ना, इस वजह से उन्होंने स्टैंडर्ड लगाया हुआ था। अच्छा, ये बात तो एक अलग होगी, अगली बात गौर से सुनना। कई दफ़ा ना ऐसा होता है, ये तो एक सिंगल कंपनी की बात कर रहा था, कई दफ़ा ऐसा होता है एक पेरेंट होता है, ये हम कंसोलिडेशन में पढ़ेंगे, एक पेरेंट होते हैं, फिर आगे उसकी छोटी छोटी सब्सिडरी कंपनीज होती हैं। ऐसी सूरत में सबको अपने अकाउंट्स के अंदर सेगमेंट रिपोर्टिंग बनाना जरूरी है? नहीं। ऐसी सूरत में अगर एक पेरेंट है, उसकी छोटी छोटी कंपनीज हैं, तो उसने क्या करना है, सिर्फ जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है ना उसमें ये बनाना है, बाकी हमें नहीं बनाना। तो ये बात कहां समझ आएगी जरा कंसोलिडेशन में। लेकिन अगर एक बोलो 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 बोलो,
एक पैर
अगर एक बंदा अकेला रह रहा है, ऐसी मिसाल दे रहा हूं, अगर बंदा अकेला रह रहा है उसकी खैर है, अगर अब्बू हैं उनके बच्चे हैं तो अब्बू काम कर ले तो बच्चों की तरफ से काफी है। सिमिलरली अगर एक बड़ी कंपनी है, उस बड़ी कंपनी की छोटी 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 कंपनीज कहीं हैं, तो वो बड़ी कंपनी ही बना ले तो काफी है। लेकिन अगर कोई कंपनी है ही अकेली और स्टॉक एक्सचेंज में अपने आप को लिस्ट करवा लिया, वो तो बना ले, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर बड़ी कंपनी है और साथ उसकी छोटी छोटी कंपनीज भी हैं, फिर सारे ये स्टैंडर्ड लगाएं या बड़ी कंपनी लगा ले अपने अकाउंट्स, इनको ग्रुप अकाउंट्स कहते हैं। In group accounts only consolidated segmental information needs to be shown.
यार इसी वजह से ना ये जो पैकेजेस है, पैकेजेस है, इसमें ये जो सेगमेंटल इंफॉर्मेशन कल मैंने आपको दिखाई थी ना अजीब सी, ये सेगमेंटल इंफॉर्मेशन आ रही है कोई पेज नंबर 253 पे। तो एक मज़े की बात है सुन लो, इसमें पहले सौ डेढ़ सौ सफ़े इसके अपने अकाउंट्स थे और सौ डेढ़ सौ सफ़ों के बाद नीचे कहीं जाके इसके कंसोलिडेटेड अकाउंट्स हैं।
यस
कंसोलिडेटेड का मतलब है ऐसे अकाउंट्स जिनमें सारी कंपनीज इकट्ठी हुई हुई हैं। तो ये बात यार छोड़ो परे, फिर ये कंसोलिडेशन में करेंगे, इन चक्करों में हम पड़ गए। अच्छा बहरहाल चलें, I F R S eight के बारे में तो बता दें, अगर एक कंपनी की काफ़ी सारी कंपनीज हों तो फिर वो बड़ी कंपनी अपने ग्रुप अकाउंट्स में या I F R S eight लगाएगी।
सिर्फ वो बड़ी
हर जगह I F R S eight लगाना ज़रूरी नहीं है।
नहीं है।
ऑपरेटिंग सेगमेंट्स, ऑपरेटिंग सेगमेंट्स किधर है I F R S eight, ज़रा ढूंढना। ओहो सॉरी, मिले हो नहीं सकता कि ना हो ये। अच्छा यार ये ना आ, गोरमे बेकरी है, गोरमे बेकरी, जो हजरात इधर लाहौर में रहते हैं उनको अंदाज़ा होगा गोरमे बेकर्स का। तो गोरमे बेकरी जो है ना, बेकरीज और रेस्टोरेंट्स भी हैं उनके। गोरमे फर्नीचर की दुकान भी खुल गई हुई है, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा, बहुत से को पता होगा। गोरमे की कैटरिंग भी चल रही है, फंक्शंस अरेंज करते हैं। गोरमे का मैगज़ीन भी मिलता है और गोरमे की फार्मास्यूटिकल काम भी शुरू हो गया है, दवाइयाँ बेचने वाला। इसके अलावा कोई गोरमे का हेड ऑफिस अलग होगा बेकरी से, और कोई आर एन डी डिपार्टमेंट भी हो सकता है जहाँ साइंसदान हो।
यस
क्लियर?
जी
अब मेरा सवाल आपसे ये है कि कौन से ऑपरेटिंग सेगमेंट्स हैं और कौन से ऑपरेटिंग सेगमेंट्स नहीं हैं। तो मोहतरम, ऑपरेटिंग सेगमेंट वो होता है जिसमें तीन करेक्टरिस्टिक्स पाई जाएं। ऑपरेटिंग सेगमेंट क्या होता है जिसमें तीन करेक्टरिस्टिक्स पाई जाएं।
तीन करेक्टरिस्टिक पाई जाए।
प्रॉफिट्स कमा रहा हो, पहली बात
प्रॉफिट
प्रॉफिट
प्रॉफिट्स कमा रहा हो। दूसरी बात, इसकी इंफॉर्मेशन आप अपने सीईओ के सामने पेश करते हो कि फर्नीचर का कितना प्रॉफिट आया है, बेकरी का कितना प्रॉफिट आया है, इसकी इंफॉर्मेशन आप अपने सीईओ के सामने पेश करते हो। और तीसरी चीज़, इनके रिकॉर्ड्स आप अलग अलग रखते हो, इनके रिकॉर्ड्स आप अलग अलग रखते हो। ये कॉन्सेप्ट है बेकरी एंड रेस्टोरेंट, मैंने इकट्ठा क्यों लिखा है ये फिर किसी दिन बताऊंगा, छोड़ो अभी बेकरी ध्यान में रखो। इनके रिकॉर्ड्स आप अलग अलग रखते हो। जाहिर बात है आपने एक टी अकाउंट खोला होगा जिसमें बेकरी की सेल डाल देते होगे, फिर एक टी अकाउंट खोला होगा उसमें फर्नीचर की सेल डाल देते होगे, वरना तो डिसीजन मेकिंग बड़ी मुश्किल होती होगी। तो बता दें ऑपरेटिंग सेगमेंट को क्या होता है जिसमें कितनी करेक्टरिस्टिक्स पाई जा रही हो, जो प्रॉफिट कमाता हो, नंबर टू जिसके सीईओ के सामने इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज की जाती हो, उसे बताई जाती हो, और तीसरी बात डिसीजन मेकिंग के लिए, ताकि सीईओ डिसीजन ले।
प्रॉफिट कम हो तीन जिसके सीईओ के सामने प्रॉफिट रखा हो
और सीईओ डिसीजन क्यों लेता है?
और रिकॉर्ड अलग अलग
ताकि उसे पता चले कितनी रिसोर्सेज इसको एलोकेट करनी है, कितने बंदे इधर भेजने हैं, कितने बंदे इधर भेजने हैं। और तीसरी बात उसके टी अकाउंट्स वगैरह ना अकाउंटिंग में अलग रखे जाते हैं।
रिकॉर्ड अलग अलग
तो ये तो दोनों चीज़ें ना जो मैंने अंदर से रंग नहीं भरा हुआ, कि मैं जानबूझ के इन दोनों में रंग नहीं भरा हुआ, इन दोनों को ऑपरेटिंग सेगमेंट नहीं कह सकते। अब आप कहोगे क्यों ये प्रॉफिट से नहीं कमाते? हेड ऑफिस प्रॉफिट तो नहीं कमाता, हेड ऑफिस तो एक एलिफेंट होता है जो कि खर्चा सिर्फ करा रहा होता है हमारा और कुछ भी नहीं होता। और आर एन डी डिपार्टमेंट भी रेवेन्यू नहीं कमाता। हाँ, ये सारे डिपार्टमेंट्स मिलके आर एन डी से हेल्प ले लेते हैं, लेकिन आर एन डी डिपार्टमेंट खुद तो रेवेन्यू नहीं कमाता ना, तो इसलिए ये दोनों फेल हो गए, हेड ऑफिस भी फेल हो गया और आर एन डी डिपार्टमेंट भी फेल हो गया। क्लियर? लेकिन एक छोटी सी बात और सुन लो, एक कॉन्सेप्ट आखिरी बड़ा इंपॉर्टेंट। रियल एस्टेट का बिजनेस शुरू कर दिया, मैंने यहाँ लिखा नहीं, मिसाल के तौर पे जगह खाली छोड़ी हुई मिसाल देने के लिए, रियल एस्टेट का बिजनेस शुरू कर दिया, अभी दुकान वगैरह प्रॉपर्टी का दफ्तर वगैरह खोल लिए, सेल परचेज शुरू नहीं की, प्रॉफिट्स कमाने शुरू कर दिए या कमाएंगे, उसको भी ऑपरेटिंग सेगमेंट कहेंगे। हालांकि अभी प्रॉफिट्स कमाने शुरू नहीं किए, लेकिन कमाएंगे तो सही ना। लेकिन आपको पता है ये दोनों तो कभी भी नहीं कमाएंगे, ये दोनों तो कमा ही नहीं सकते प्रॉफिट, इनका मकसद नहीं। तो अगर कोई स्टार्टअप स्टार्टअप ऑपरेशन है, समझ आइए स्टार्टअप ऑपरेशन, अगर कोई स्टार्टअप ऑपरेशन है जिनसे प्रॉफिट कमाना है इंशाल्लाह और उन पे भी काम शुरू हो गया, तो उनको भी आज के बाद हम कह सकते हैं अपने ऑपरेटिंग सेगमेंट्स कह सकते हैं। चलो जी, ऑपरेटिंग सेगमेंट क्या होता है? This is ये बातें याद नहीं रखनी, पैरा फाइव है स्टैंडर्ड का। This is a component of an entity that meets all of the three criteria. Number one, it engages in business activities from which it may earn revenue and incur expenses. मैंने इसकी जगह आपके लिए प्रॉफिट का लफ्ज बोल दिया था। It may incur earn revenue and incur expenses including inter segment, including inter segment revenue. अच्छा, ए, ए, मैं मेरी बात सुनो एक मिनट।
इंटरनल
फर्नीचर कहते हैं मैं एक्सटर्नल सेल करता ही नहीं, मैं एक्सटर्नल सेल करता ही नहीं, मैं बेकरी को फर्नीचर बेचता हूं, मैं कैटरिंग को फर्नीचर बेचता हूं, मैं मैगजीन जहां बनते हैं उनको थोड़ा फर्नीचर दे देता हूं, और फार्मास्यूटिकल का फर्नीचर मैं बेचता हूं। ये कहते हैं मैं एक्सटर्नल सेल करता ही नहीं। Is it operating segment? बताएं एमसीक्यू आया, is it operating segment? Yes, it is operating segment. Why? Because revenue से मुराद ये नहीं कि बाहर के लोगों से कमाए, रेवेन्यू अंदर का भी हो सकता है, including inter segment revenue from transaction with other components of the a startup operation not yet earning revenue may be an.
अंदर का entity Operating real estate
ये बात समझ आ गई? real estate जैसे मैंने मिसाल दी, तो उर्दू में लिख लें, गवर्नमेंट ने रियल एस्टेट शुरू करना है, मिसाल ना याद रह जाती है वरना ये इस सिंगल लाइन इस तरह भूल जाती है। अच्छा जी, दूसरी शर्त क्या है?
Its operating results are regularly reviewed by entity's chief operating decision maker. ये चीफ ऑपरेटिंग डिसीजन मेकर कौन होता है यार? ये ना हर ऑर्गेनाइजेशन में डिफरेंट होते हैं। Chief operating decision may be CEO, may be board of directors. तो are regularly reviewed by CODM. बोलो, इट्स रिजल्ट्स, ऑपरेटिंग रिजल्ट्स क्या होते हैं? रेवेन्यू में से खर्चे माइनस कर दो, रिजल्ट्स पता चल जाएंगे। Are regularly reviewed by chief operating decision maker, यानी जब भी सीईओ और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वगैरह बैठते हैं तो मंगवाते हैं, यार ले आओ भाई बेकरी का कितना प्रॉफिट आ रहा है, ले आओ भाई कैटरिंग का कितना प्रॉफिट आ रहा है। About resources to be allocated, decision कौन से लेते हैं फिर, किसको कितना रिसोर्स एलोकेट करना है और उनकी परफॉर्मेंस।
रिसोर्सेज किसको कितने
अच्छा, आखिरी बात क्या है, point three, discrete financial information is available. क्या मतलब है इसका? मैंने उर्दू में लिखा या आगे मतलब लिखा हुआ है, स्टैंडर्ड में नहीं दिया हुआ, लेकिन मैंने आगे मतलब लिखा हुआ है।
अलहदा अलहदा उसकी रिकॉर्ड
Separate accounting records are kept. तीनों के टी अकाउंट अलग अलग बनते होंगे, इकट्ठे बनते होंगे?
अलग अलग।
अलग अलग बनते होंगे। चलें जी, पाँच सेकंड ले लें, ये बना लें। तो हेड ऑफिस और आर एंड डी मोहतरम क्या नहीं है, तस्वीर लेनी है, चलो मैं थोड़ा दूर हो जाता हूँ। हेड ऑफिस और R and D are not, are not operating segments. Operating साथ साथ नोट करते हैं, सुनते रहें मेरी बातें। ऑपरेटिंग सेगमेंट बनने के लिए तीन शराइत हैं। Incur revenue, sorry earn revenue, incur expenses, पहली शर्त। दूसरी शर्त, चीफ ऑपरेटिंग डिसीजन मेकर इनको रेगुलरली रिव्यू करता हो for purpose of decision making ताकि रिसोर्सेज एलोकेट कर सके। और तीसरी शर्त, डिस्क्रीट फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सबकी अवेलेबल है, यानी अगर मैं सादा ज़बान में बात करूँ तो सबके टी अकाउंट अलग अलग बन रहे हैं। तो इस बुनियाद पे हेड ऑफिस और आर एंड डी को मैं किसकी डेफिनेशन से बाहर निकाल दूंगा? वो डब्बा ही हमारा टूट गया यार, चलो क्रॉस, ये दो क्या नहीं है,
Operating
ऑपरेटिंग सेगमेंट नहीं है। अच्छा एक मजे की बात सुनो, चलो वो मैं बाद में करता हूँ। और आगे बढ़ लो यार। नोट, कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स और अदर डिपार्टमेंट्स, अदर डिपार्टमेंट्स लिख लो ना, R and D, corporate head office and other department that do not earn revenue are not operating segment. ये ऑपरेटिंग सेगमेंट नहीं है। ब्रैकेट वाली बात का मतलब बताओ, Only incidental revenue. Incidental revenue सुन लो क्या होता है। हेड ऑफिस के अंदर कोई जनरेटर था वो बेच दिया आपने, तो रेवेन्यू तो इसको नहीं कहते आप लोग, अदर इनकम ही कहते हैं, लेकिन इंसिडेंटल हादसाती तौर पे रेवेन्यू आ जाता है, कोई मसला नहीं। कोई हेड ऑफिस ने किसी के खिलाफ कोई केस कर दिया तो वह केस जीत गया हेड ऑफिस, हेड ऑफिस के पास दो, दो लाख रुपए आ गया, दो करोड़ रुपए आ गया केस जीतने पे, वो रेवेन्यू नहीं है, वो, वो रेवेन्यू तो है, इंसिडेंटल रेवेन्यू है। जैसे लिख लो फिक्स्ड एसेट वगैरह बेच दिया हेड ऑफिस ने, लिखा करो ना incidental revenue, fixed asset head office ने बेच दिए, तो ये फिक्स्ड एसेट हेड ऑफिस ने बेच दिए तो बोलो ये क्या है, ये इनका रेवेन्यू नहीं है, इंसिडेंटल रेवेन्यू, हादसाती रेवेन्यू आ गया, आ जाता है वो कभी कभी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि रेवेन्यू आज आ गया फिक्स्ड एसेट बेच के तो आप इसे ऑपरेटिंग सेगमेंट कहने लग जाओगे। अच्छा यार ये तो वो पिछले सेशन वाली मैंने खोली हुई है किताब, वापस आ जाएं। चलें जी आगे। यार ये भी ना छोड़ दो, एग्रीगेशन ऑफ सेगमेंट्स, एग्रीगेशन। अब अगला सवाल है, अब अगला सवाल है कि फार्मा, कैटरिंग, फर्नीचर, बेकरी, इनमें से रिपोर्टेबल कौन से हैं? किधर है? अच्छा पहला सवाल क्या था? अबे इनमें से ऑपरेटिंग सेगमेंट कौन से हैं? क्लियर? तो ऑपरेटिंग सेगमेंट कौन से हैं जिनमें कितनी कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाएं? तीन कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाएं। अगला सवाल बता दें क्या है। अगला सवाल ये है कि इनमें से रिपोर्टेबल ऑपरेटिंग कौन से हैं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें फार्मा, मैगजीन, कैटरिंग, फर्नीचर और बेकरी को लिखना पड़ेगा वर्किंग वन में, गोरमे के लिए। इनको हेड ऑफिस नहीं डालूंगा इधर, हेड ऑफिस नहीं डालूंगा इधर। अब रिकॉन्सिलिएशन की बेस बना रहा हूं, कल मैंने रिकॉन्सिलिएशन करवानी है।
ऑपरेटिंग सेगमेंट नहीं जा रहा।
हेड ऑफिस नहीं डालूंगा इधर, इधर क्या डालूंगा?
जो ऑपरेटिंग सेगमेंट
जो ऑपरेटिंग सेगमेंट्स हैं, ऑपरेटिंग सेगमेंट्स हैं सारे डाल दूंगा, क्या फर्नीचर क्या वो, लेकिन हेड ऑफिस और आर एन डी नहीं डालूंगा यहां पे वर्किंग वन में। जब ये डाल दूंगा वर्किंग वन में, चल बेकरी वर्किंग वन में, चल फर्नीचर वर्किंग वन में, कैटरिंग बोली मिन्नू भी ले जाओ, मैगजीन फार्मा तुसी भी आ जाओ, सबको वर्किंग वन में ले जाएं। ये मैंने कलर किए हुआ जिनको, इनको मैंने कलर नहीं किया हुआ, सारी कलर किए को वर्किंग वन में ले जाएंगे। फिर अगला सवाल होगा कि इन, देखना हाथ, इन रिपोर्टेबल में से कौन सा, सॉरी सॉरी माजरत मेरे मुझे, इन ऑपरेटिंग सेगमेंट्स में से कौन सा रिपोर्टेबल है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा।
ऑपरेटिंग सेगमेंट
फिर इन ऑपरेटिंग सेगमेंट्स में से रिपोर्टेबल वाले आइडेंटिफाई करेंगे। ये वाले ऊपर वाले दो तो सिरे से ऑपरेटिंग ही नहीं है ना, ये ऑपरेटिंग है, इन ऑपरेटिंग में से फिर अगले आइडेंटिफाई करना है।
Reportable.
और यार ये मैं आपको नहीं पढ़ा रहा, ये स्टैंडर्ड में दिया होगा, और वैसे भी क्या पढ़ना इसका क्या पता ही है। Separate information must be reported for an operating segment that meets any of the following quantitative threshold. Heading क्या है? आइडेंटिफाइंग नहीं, नहीं, Identifying operating segment नहीं, वो तो हमने पीछे आइडेंटिफाई किया।
Reportable.
इधर क्या हेडिंग है?
Reportable.
Identifying Reportable को सर्कल लगाओ, ये लफ्ज एडिशनल है।
Reportable.
उधर था आइडेंटिफाई ऑपरेटिंग सेगमेंट्स, इधर है आइडेंटिफाई
Yes.
Reportable.
Reportable operating. Aggregation मैंने छुड़वा दी अभी। आ, अच्छा जी, revenue including both external and Is 10% और more of the combined revenue of all operating segments.
Internal.
देखो ये वाला जो टेस्ट है ना, पहला टोटल सेल पे होना है, एक्सटर्नल इंटरनल मिला के, इंक्लूडिंग बोथ इंटरनल, इसको याद नहीं करना, छोड़ो। प्रॉफिट और लॉस is 10% और more in absolute amount. Absolute amount का मतलब है साइन इग्नोर करके, of the greater of, Greater of, greater of क्या करते थे हम?
Yes sir.
कंबाइंड प्रॉफिट ऑफ ऑल नीचे लिख देते थे, याद आ रहा होगा, Combined profit सबका लिखते थे और कंबाइंड लॉस सबका लिखते थे, जिन्होंने लॉस दिया है और जिन्होंने प्रॉफिट दिया है, जिन्होंने लॉस नहीं दिया उनका प्रॉफिट जमा कर लेते थे, और जिन्होंने लॉस दिया है उनका लॉस जमा कर लेते थे, और जमा करके फिर क्या पकड़ते थे?
Yes. जो ग्रेटर होता है जो हायर
ग्रेटर। और assets are 10% और more of the combined assets of all. तो मोहतरम ये टेस्ट कितने चीजों पर लगाना है सिर्फ?
तीन।
यहाँ लाइबिलिटीज हैं नहीं है तो फिर, अ, बोलो, अ, रेवेन्यू तो रेवेन्यू टोटल लेना है। देखो मैंने हाईलाइट क्या किया है, यहाँ से आपको अंदाजा हो रहा है रेवेन्यू टोटल लेना है टेस्ट 1 में, Revenue total लेना है, प्रॉफिट और लॉस लेना है which ever is greater, और एसेट्स, ये तीन चीजें लेनी है, पकड़ ली।
Yes sir.
और in the end at least 70% of, at least 75% of
External sales.
external sale must be included in reportable segment. Thus, operating segments that fall below the quantitative threshold may need to be identified.
Reported.
देखो, thus operating segment that fall below these three limits may need to be identified. दोबारा इंग्लिश पढ़ना। The operating segment that fall below thresholds.
May need to identify as reportable.
इधर देखो, the operating segments 1, 2, 3 that fall below the threshold of 10%. Threshold से हमारा 10% लिख लो।
Yes sir.
That fall below the quantitative threshold, quantitative threshold के ऊपर लिख लो 10%. That fall below the 10% may need to be identified as reportable. किस वजह से? ताकि वो 75% टेस्ट वाला पास हो जाए चक्कर।
तो वो बात
अच्छा जी, इन द एंड इसने क्या लिखा है? कहते हैं स्टैंडर्ड सजेस्ट करता है 10 से ज्यादा ऑपरेटिंग सेगमेंट नहीं आपके होने चाहिए। Standard suggest ten as practical limit reportable reportable segment दस से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। वैसे दस से ज़्यादा हो भी नहीं सकते। दस दस परसेंट जब आप लेते हैं तो दस से ज़्यादा कैसे बढ़ने हैं? ये एक कोई आइडियल सिनेरियो हो सकता है कि एग्जैक्ट दस दस परसेंट सबके आ रहे हों तो फिर दस रिपोर्टेबल सेगमेंट हो जाएंगे, इससे ज़्यादा वैसे भी नहीं हो सकते। तो स्टैंडर्ड का मशवरा है ज़्यादा से ज़्यादा रिपोर्टेबल सेगमेंट्स कितने हो सकते हैं आपके? दस। उनको सेपरेटली डिस्क्लोज कर दो। और अगर दस से ज़्यादा बन गए, वैसे तो मेरे ख्याल से बनने का चांस नहीं होगा, अगर बन गए तो कहते हैं इन्फॉर्मेशन बहुत डिटेल्ड हो जाएगी, फिर तो बहुत ज़्यादा यूज़र ही परेशान हो जाएंगे। तो मैक्सिमम कितने ऑपरेटिंग सेगमेंट्स बना सकते हैं? एमसीक्यू आ गया। मैक्सिमम कितने रिपोर्टेबल बन सकते हैं? सॉरी, मैक्सिमम रिपोर्टेबल कितने बन सकते हैं लिख लो। इतने बने तो नहीं करेंगे आपके इंशाल्लाह, लेकिन मैक्सिमम रिपोर्टेबल कितने बन सकते हैं लिख लो। आगे एमसीक्यू के एतबार से कोई सवाल आ गया तो टेन बन सकते हैं, टेन से ज़्यादा नहीं बन सकते। ओके जी,
अगर ऐसा पॉसिबल तो नहीं है मतलब दस।
चलो छोड़ो, फिर बाद में करना, पॉसिबल नहीं है। अच्छा अगली बात जी, now we are going to start a very important discussion and that is we are going to prepare note. हम नोट बनाने लगे हैं, या जिसको आप, uh, डिस्क्लोजर्स कहते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, वो बनाने लगे हैं। अच्छा अगली बात यार सुनो, कल ना नोट बनाने के लिए मुझे पूरा वाइट बोर्ड चाहिए होगा। नोट तो नोट है ना, फिर का नोट बनाने के लिए मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक वाइट बोर्ड चाहिए होगा।
जी।
क्लियर? तो मैं अभी एक काम करने लगा हूँ, मैं वीडियो पॉज कराने लगा हूँ और वीडियो पॉज करा के मैं वर्किंग वन, वर्किंग वन यहाँ से पकड़ के ऊपर शिफ्ट करने लगा हूँ। और सर आसिफ को रिक्वेस्ट कर देंगे कि ऑडिट की क्लास में कुछ ना लिखें, ताकि कल जब हम सुबह क्लास में आएँ तो टैक्स की तो अपनी है मेरी, उसमें तो मैं उधर ही कर लूँगा, तो एफ आर टू की क्लास में यही लिखा रहे सारा। अच्छा तो, तो अभी मैं वर्किंग वन को पकड़ा हूँ, पकड़ के इसको, नहीं नहीं भाई सारे टीचर लिखेंगे, कल हम दोबारा लिख लेंगे, कोई मसला नहीं। वर्किंग वन को इधर मैं पकड़ के कहाँ शिफ्ट करने लगा हूँ, यहाँ शिफ्ट करने लगा हूँ। तो भाई वीडियो आप पॉज कर दो ताकि मैं वर्किंग वन को यहाँ शिफ्ट कर लूँ। हाँ पॉज कर दो, कोई गड़बड़ तो नहीं होगी? अच्छा जी, ये मैंने वर्किंग वन को कंट्रोल सी किया था, एक सेकंड में मैंने यहाँ कंट्रोल we कर दिया और हम वीडियो आगे चला रहे हैं अब। तो वर्किंग वन ही मैंने ऊपर लिख, लिख दी है बस, ताकि मेरे पास ज़रा ना जगह बन जाए। अब मैं क्या बनाने लगा हूँ जी, नोट बनाने लगा हूँ, डिस्क्लोजर बनाने लगा हूँ।
नो।
अ, मुझे इधर कि, किसी को याद है रिपोर्टेबल कौन कौन से थे? ज़बानी याद है या मैं टिक कर दूँ? चलो मैं टिक कर देता हूँ। रिपोर्टेबल कौन कौन से थे?
केमिकल सोडा फार्मा।
केमिकल था, सोडा था और फार्मा, ये तीन रिपोर्टेबल है।
जी सर।
अच्छा अब मोहतरम मैंने डिस्क्लोजर बनाना है, यानी यार ये रिपोर्टेबल है तो इनका क्या रिपोर्ट करना है? ये रिपोर्टेबल हैं तो इनका क्या रिपोर्ट करना है?
क्या रिपोर्ट करना?
आपको रिपोर्ट आती है तो आप कहते हो रिपोर्ट डिलीवरेबल है, तो डिलीवर में इसका क्या डिलीवर करना है मैंने? तो रिपोर्टेबल का क्या मतलब है? रिपोर्ट कर दो, तो क्या रिपोर्ट करो, ये सवाल है हमारा। क्लियर?
जी सर।
उधर ही रखो अभी। अच्छा जी, अब यार हमारा डिस्क्लोजर बने लगा है या हमारा नोट बने लगा है, उस नोट को हम शुरू करते हैं। नोट का नंबर जो मर्जी रख लो, नोट का नाम मैं आपको बता देता हूँ। नोट का नाम क्या रखना है, नोट का नाम रख लो यार सेगमेंट एनालिसिस। क्या नाम रख लो? सेगमेंट एनालिसिस। चलें, मे बी नोट नंबर 30। असल में ना ये नोट ना पी एंड एल से लिंक होता है ना बैलेंस शीट से लिंक होता है, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कहीं एंड पे जाके ये नोट पड़ा होता है, जैसे हमने उधर भी देखा था कल। तो नोट नंबर 30 जी, नोट का नाम बताओ जी। सेगमेंट एनालिसिस, सेगमेंट एनालिसिस। अच्छा, इसमें ना नोट नंबर 30.1 वो मैं आज बना देता हूँ, नोट नंबर 30.2 कल बना लेंगे। यार अबू बकर ब्लैक मार्कर का कह सकते हो आप उनको, कह सकते हो? अच्छा चलो जी, हमारे आप रिपोर्टेबल वाले सेगमेंट बता दो कौन कौन से हैं।
केमिकल,
पहले, पहले ना अब रिपोर्टेबल वाले बताने हैं, पहले रिपोर्टेबल वाले बताने हैं। कौन कौन से बोलो?
केमिकल,
केमिकल, सोडा ऐश, आगे बोलो। आ फार्मा, यही तो गलती करनी थी तूने, फार्मा। अब आर you feeling के केमिकल,
Yes.
Soda,
soda, Pharma.
Pharma.
अब ये पब्लिश्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं,
Yes, sir.
इनमें से अगर मैं पूरी लाइन लगाऊं ऐसे गोल करके, इनमें से ये रिपोर्टेबल में आ गया, ये रिपोर्टेबल में आ गया और ये रिपोर्टेबल में आ गया, ये तीन रिपोर्टेबल में आ गए। लेकिन यार एक काम और करना है, एक लाइन आपने और बनानी है, ऑल अदर सेगमेंट्स। बोलो
All other
all other segments, उनके नाम यहां लिखने जरूरी नहीं है, लेकिन मुझे बताओ आपको पता है ऑल अदर सेगमेंट्स कौन कौन से हैं? मुझे बता दो ऑल अदर सेगमेंट्स कौन कौन से हैं। इनको मैं टिक तो नहीं करूंगा, लेकिन आपके समझने के लिए मैं ग्रीन मार्कर पकड़ के इनके ऊपर ऐसे डॉट सा लगा देता हूं, एक ग्रीन मार्कर से अलग नजर आ जाए। पॉलिएस्टर और पेंट, ये कौन से सेगमेंट हो गए जी?
All other others
all other segment. अच्छा, अब इधर मोहतरम चीजें डलवाना शुरू करो मुझे।
एक्सटर्नल सेल आगे बोलो।
Internal sale
अच्छा इसमें ना एक एक लाइन नीचे छोड़नी पड़ेगी, शायद छोटी सी एक कैलकुलेशन करनी पड़े। तो इसलिए छोटी छोटी मैं लाइन छोड़ के लिख रहा हूँ। External sale internal sale
internal sale total sale
total sale आगे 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 आगे।
operating expense
ना भाई टोटल सेल आपकी बात अपनी जगह। यहाँ पे ना मैं एक नई लाइन डालने लगा हूँ। यहाँ पे एक नई लाइन डालने लगा हूँ। वो नई लाइन जरा सुन लो, चेहरा ऊपर करके। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या डालने लगा नई लाइन?
operating
operating expenses आगे चलने दो। प्रॉफिट बोलो बोलो बोलो।
asset
assets और एक और नई लाइन डालने लगा हूँ। लाइबिलिटीज कौन सी नई लाइन डालने लगा हूँ?
liability
liabilities अच्छा ले ब्लैक मार्कर अब जरा मेरी बात और से सुनना। किस बेस पे डिसाइड करना है कि यार ये मेरी बातें सुनना, एक दो मिनट लिखना नहीं है। किस बेस पे डिसाइड करना है कि इन पाँच में से कोई दो, तीन या चार रिपोर्टेबल हैं? वो बेस है टेन परसेंट टेस्ट। वो क्या बेस है?
ten percent
ten percent test. वो टेस्ट सिर्फ़ तीन चीज़ों पे लगाना है। टोटल सेल, प्रॉफिट्स और जब टोटल सेल, प्रॉफिट्स और एसेट्स के ऊपर टेन परसेंट टेस्ट लगा के डिसाइड हो जाए कौन से रिपोर्टेबल हैं तो रिपोर्टेबल का जो रिपोर्ट करना है वो सिर्फ़ ये चीज़ें नहीं करनी। रिपोर्टेबल का रिपोर्ट खर्चे भी करो यूज़र को कि केमिकल के खर्चे कितने हो रहे हैं। रिपोर्टेबल की लाइबिलिटीज भी डिस्क्लोज करो यूज़र को। तो रिपोर्टेबल जो बन गए, ग्रॉस प्रॉफिट डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं। रिपोर्टेबल जो बन गए, क्या उनका वही रिपोर्ट करना है जो टेन परसेंट टेस्ट में लिखा था? नहीं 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 नहीं। जो रिपोर्टेबल बन गए उनका टेन परसेंट टेस्ट वाली चीज़ें भी लिखनी है। और रिदम में चलते हुए मैंने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस यहाँ लिख दिया, आप नीचे लिख देना पेपर में यार, कोई मसला नहीं। आप रिदम में चल रहे हो, आप ऐसे लिख दो external internal total profit assets, external internal total profit asset, खर्चे आपको नहीं याद रहे इधर लिख दो, नो प्रॉब्लम एट ऑल, कोई तरतीब नहीं है इसमें, कोई बैलेंस शीट नहीं बन रही, डिस्क्लोजर है सिंपल। इस डिस्क्लोजर, जिस डिस्क्लोजर में मैं बताऊं गुंजाइश है उसमें गुंजाइश होगी, तो इसलिए अ, मतलब कि आपको खुद अपनी तरफ से नहीं अगले काल कलाम को किसी और डिस्क्लोजर में गुंजाइश निकाल रहे हो।
इसमें
तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को आप कहीं किसी और लाइन में डाल दो, बस डिस्क्लोज करना है।
जी सर।
लेकिन ज़रा ना रिदम अच्छा चल रहा था, सेल आई, फिर खर्चे आए, फिर प्रॉफिट्स आए, फिर एसेट्स आए, फिर लाइबिलिटी आए, सिर्फ इस वजह से ज़रा खर्चे यहाँ लिख दिया।
ठीक है सर।
अच्छा, we are very lucky now. इधर देखो, ये देखना, ये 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 और प्रॉफिट्स और एसेट्स, ये फिगर्स यहीं से मिल जाएंगी।
Yes sir.
जब मुझे चाहिए होंगे ना खर्चे और लाइबिलिटीज, फिर मुझे बताना, मैं चल के सवाल की तरफ जाऊंगा।
Yes.
तो अभी मेरे ख्याल से चले बगैर वाला काम कर लेते हैं, ताकि मुझे चल के सवाल की तरफ ना जाना पड़े। यार ये जो वर्किंग है ना, ये हमने की थी या यूजर को शो की थी?
हमने की
अब मैं इस वर्किंग वाली चीजें अगर इधर उतारूं ना, तो खुदा के लिए मुझे ये ना कहिएगा सर आप तो डुप्लीकेशन करवा रहे हैं हमें पेपर में।
जी सर।
यूज़र को पता नहीं है।
ये यूजर को बतानी है ये चीजें, यूजर को बतानी है ये चीजें। ये हमारी इंटरनल वर्किंग थी और ये वर्किंग जैसे डेप्रिसिएशन होती है,
जी सर।
Yes.
हम डेप्रिसिएशन ओपनिंग पे, एडिशंस पे, डिस्पोजल पे अलग निकालते हैं, total आता है, और डेप्रिसिएशन के नोट में खाली डेप्रिसिएशन लेके जाते हैं टोटल।
Yes
तो कोई चीज यूजर को दिखाने वाली होती है, कोई अपने लिए होती है।
yes.
तो ये किसके लिए थी? अपने लिए बनाई थी,
अपने लिए।
Yes sir. और जो नीचे
और ये आप यूजर्स को डिस्क्लोज करनी है मैंने। अ, तो यार केमिकल की एक्सटर्नल सेल ढूंढो, वन सेवन, soda की
five two one six
Two one six.
To, अब गलती में बच्चे ये उठा लेते हैं, पता नहीं क्यों, दो सौ सताईस, to
five
Two five
fifty to. अब मुझे जरा गाइड करो, मैंने ये लाइन क्यों छोड़ी हुई है, थोड़ा सा help करो।
all
ये, ये लाइन क्यों छोड़ी हुई है यार? इन दोनों को जमा करने के लिए, दो सौ सत्ताईस और टू फोर्टी सेवन को जमा करने के लिए,
Yes other
दो सौ सत्ताईस और टू फोर्टी सेवन को जमा करने के लिए मैंने ये वाली लाइन जरा छोड़ दी थी। All other segments Four seven four.
Four seven four.
अगर आपने लाइन नहीं छोड़नी ना पेपर में, तो देखो इधर, ये देखो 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 देखो, लाइन नहीं छोड़नी तो ये वाली फिगर यहां ब्रैकेट में निकाल लो,
Yes sir.
Clear? लेकिन इनमें टोटल का कॉलम आना है अभी, एक Total का कॉलम उसी तरह आएगा इंशाल्लाह।
Yes sir.
अच्छा, अब फीलिंग क्या आ रही है आपको? फीलिंग जो आपको आ रही है ना, वो मैं बताता हूँ, वो यहां से समझ नहीं आनी अच्छी, वो आपको समझ आनी है अच्छी इसके सोल्यूशन से सवाल के। पेन इधर पड़ा हुआ है,
Yes.
ओहो, इधर से भी अच्छी फीलिंग नहीं आनी वैसे, क्योंकि ये एक सफ़े पे नहीं है। चलो खैर है, अभी आप लोगों को कुछ खोलने की जरूरत नहीं। पेज 445 पे ना इसका सोल्यूशन है। ये केमिकल को मैं एज it is ले जाऊंगा, सोडा ऐश को एज it is ले जाऊंगा और फार्मा को एज it is ले जाऊंगा। इन दोनों को मैं मर्ज कर दूंगा। क्लियर हो गया? तो अगर मैं लाइन खींचने की कोशिश करूं, लाइन खींचने में मैं नाकाम होऊंगा। ये मैंने केमिकल को अगले सफ़े पे डाल दिया एज it is. काश हल्की सी लाइन समझ आ जाए। ये पहला दूसरा वाला कौन सा था? सोडा। ये मैंने सोल्यूशन में सोडा ऐश को एज it is ले आया हूं और तीसरा कौन सा था? फार्मा। तो ये मैं फार्मा को ले आऊँगा, ये मैं फार्मा को ले आऊँगा, और उसके बाद ये फार्मा को ले आया, उसके बाद जो बचा पॉलिएस्टर और पेंट, इसको ब्लू मार्कर से मैं कर लेता हूँ। इनको इकट्ठा करके पॉलिएस्टर और पेंट को किस नाम से ले आऊँगा? अदर्स। लेकिन अदर्स की जगह जो मैंने व्हाइट बोर्ड पे लफ्ज लिखे ना वो ज्यादा अच्छा है। अदर्स को अगली दफा किताब में भी बदल देंगे। अच्छा ठीक है जी, तो ये मैं आपको बताना चाह रहा था। और अगर इधर से आप समझ समझना चाहें तो केमिकल का डाटा इधर ले आए, सोडा ऐश का डाटा इधर ले आए, फार्मा को थोड़ा सा कहें यार अब इधर आ तो तुझे प्रोटोकॉल देना है, हटो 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 हटो, पॉलिएस्टर पेंट क्या हो गया, क्या हो गया, पॉलिएस्टर हट, पेंट हट, कौन आ रहा है, फार्मा फार्मा आ रहे हैं, हमें भी तो ले जाओ, अरे तुम दोनों इकट्ठे बैठ जाओ। क्या मतलब इकट्ठे बैठ जाए, फोल्डिंग खोल खोल के ना सेट होके बैठ जाओ दोनों इकट्ठे। ठीक है जी, तो प्रोटोकॉल देने फार्मा को इनके सोडा केमिकल और सोडा ऐश के साथ लाके इनको सितारा लगाएँ। अब बोलो जो एक्सटर्नल इंटरनल सेल, यार अब देखते रहो मैं कर कर रहा हूँ। इंटरनल सेल केमिकल की 38, देखते रहो फिगर्स कहाँ से आ रही हैं।
थर्टी एट
38 सोडा, ये देखो ना इसका मतलब क्या होता है, सादा सी बात देखो, या मैं उंगली रखूं इसका मतलब क्या होता है, सोडा की इंटरनल सेल, कोई ऐसी मुश्किल बात ही नहीं, सोडा की इंटरनल सेल बोलो
सोडा की इंटरनल
जीरो। इस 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 उंगली का क्या मतलब है, फार्मा की,
फार्मा की इंटरनल
Internal sale zero.
Pharma की इंटरनल सेल क्या आ गया, जीरो।
ज़ीरो
बोलो बोलो, all other segments की internal sale, किस किस किसकी,
polyester internal
All
polyester
all other segments की, All other segments की
segment की internal sale.
internal
Internal sale.
Internal sale. For presentation में शो करूँ जीरो। अच्छा एक बात और सुन लेना, ये पेपर में ऐसा करना है, यूजर को हम ये ब्रैकेटें ब्रुकटें लगा के नहीं करते होते, फिर तो ये भी यूजर को ये भी डिस्क्लोज ही कर रहे हैं एक तरह का, यूजर को नहीं ब्रैकेटें लगा के शो करते, यूजर को तो बस 474 नजर आएगी चीज, हम तो पेपर में सम-, समझने के लिए ऐसा कर रहे हैं। छोड़ें आ, यार मेरे ख्याल से ना इधर का टोटल पहले कर लेते हैं, इधर इधर सवाल की तरफ जाने की जरूरत नहीं, क्या क्या मशवरा है, सवाल की तरफ दोबारा चले जाएं या
total कर
टोटल कर लें, सवाल की तरफ जाने की जरूरत नहीं, इधर से ही टोटल कर लेते हैं। कितना
One seven nine
one seven nine
two one six two five two.
नहीं, ये मैं कर लेता हूँ टोटल, ये थोड़े मुश्किल है, ये मैं कर लेता हूँ। Two fifty two plus zero, two fifty two, ये फोर सेवेंटी फोर, ये टोटल्स हो गए इनके, ठीक है। और अब ये वाला टोटल सबका एंड पे ही कर लेंगे, इसको छोड़ें। आगे जी खर्चे, यार खर्चों के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, वर्किंग वन में या क्वेश्चन में? आपके समझने के लिए लिख रहा हूँ, वर्किंग वन में या क्वेश्चन में? और लाइबिलिटीज के लिए मुझे कहाँ जाना पड़ेगा, वो मेरा अभी जाने का मूड नहीं है क्वेश्चन में। फिलहाल ज़रा मैं थोड़े से मार्क्स गेन कर लूँ पेपर में लगे हाथों, ये सफ़ा खुला हुआ है बजाय के क्वेश्चन पेपर में ढूंढूं, मैं इधर से मार्क्स गेन कर लूँ। प्रॉफिट, इसका क्या मतलब है, यहाँ उंगली रख रहा हूँ, क्या मतलब है,
chemical
Chemical की प्रॉफिट
केमिकल का प्रॉफिट कितना,
one zero three three
one zero इधर बोलो मतलब इसका।
सोडा का
सोडा का प्रॉफिट, सोडा का प्रॉफिट कितना?
सिक्सटी।
60।
Pharma
pharma का प्रॉफिट, गलत फिगर ना को लिखवा देना। फार्मा का प्रॉफिट जी 90।
नाइन्टी।
Okay, all other segments,
का प्रॉफिट
पेपर में ना ऐसे अपने से बात करनी है। ऑल अदर सेगमेंट्स का प्रॉफिट तो
थर्टी फाइव।
कितना आ गया?
thirty five.
35। Assets, अब तो समझ आ गई है बात, जल्दी करें। 637,
Triple four triple four one
triple four,
one thirty two.
three two
one thirty two,
one one five
one one five plus one twenty seven, one one five plus one twenty seven जी
three four two two four two
two four.
Two four two.
four
चलो मैं आपको अब एक मिनट दे रहा हूँ। लाइबिलिटीज और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, पहले लाइबिलिटीज कर लेना सवाल से देख के,
जी।
ट्राई करो लाइबिलिटीज और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। अब सवाल में जाके देख लो भाई, इनकी सिर्फ डाउनलोडिंग करके रखनी है भाई, इनकी सिर्फ डाउनलोड। चलिए जी आ जाओ सवाल की तरफ।
Yes sir.
जी लाइबिलिटीज लाइबिलिटीज केमिकल की।
Double four
अब इतनी आसानी से नहीं मिल रही, सीधी सीधी ढूंढनी पड़ रही है। लाइबिलिटीज केमिकल की 442 सोडा ऐश की 355 442 और
Three fifty five. Three fifty.
355
Pharma की
नज़र आ रहे हैं नीचे? 355 फार्मा की
Ninety eight.
और इन दोनों को क्लब कर लेंगे।
Yes.
ठीक है?
Ji sir.
आपको पता है ना, ये तो रिपोर्टेबल है, ये भी रिपोर्टेबल है, ये भी रिपोर्टेबल है, इन दोनों को इकट्ठा करना है 94 और 108 को। अच्छा इसकी कितनी थी?
Eight.
98 चलें जी।
Ninety four plus one zero two.
94 plus 108 जी।
One zero eight. Eight. Two zero two.
202 202 clear
Yes.
इधर हो जाओ। हो गया? नहीं, इधर हो जाओ, नज़र नहीं आ रहा। डन जजाकल्लाह। अच्छा जी, खर्चे बता दो यार। खर्चे को नेगेटिव में लिखने की ज़रूरत नहीं।
yes sir fifty seven
sixty three fifty seven और बारह। Sixty three Fifty seven बारह।
Seven. बारह।
बाकी?
Twenty three और sixteen.
twenty three sixteen
Twenty three और जी
Sixteen. Thirty nine.
Thirty nine. चलें जी, डन। टोटल करा दें।
Two six nine four.
Two six
Nine four. Thirty eight. Two seven three two.
खर्चों का टोटल ज़रा सही देखना। Sixty three plus fifty seven plus बारह प्लस थर्टी नाइन।
one seven one
वो बोला हंड्रेड परसेंट सही होगा, rely कर लो उस पर।
one seven one
One seven one.
सौ बच्चों के साथ। अच्छा हाँ कितना?
one seven one
One seven one.
One seven one
Double one five two.
one five two
One four double five. One zero nine seven.
one zero.
Nine seven.
भाई ये वाला चेक कर दो ज़रा भाई, लाइबिलिटीज वाला। मतलब लाइबिलिटीज वाला चेक कर दो और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस वाला, बाकी तो वो सही है।
ठीक है सर। ठीक है।
ले जी, ये नोट है या नोट की थोड़ी सी झलक है?
थोड़ी सी
झलक है। कल रिकॉन्सिलेशंस बननी है, कल रिकॉन्सिलेशंस बननी है, वो व्हाइट बोर्ड की साइड पे बन जाएंगी।
ओके सर।
तो ये नोट की थोड़ी सी झलक है। आ, क्या किया हमने, बोलो?
जो ऑपरेटिंग थे वो उनको भी लिख लिए, जो अदर थे उनको भी लिख लिए।
नो।
रिपोर्टेबल को रिपोर्ट कर दिया यूजर्स को, रिपोर्टेबल को,
टेबल को रिपोर्ट कर दिए।
रिपोर्ट कर।
और जो रिपोर्टेबल नहीं थे उनको मर्ज करके शो कर दिया।
रिपोर्टेबल को रिपोर्ट कर दिया। ये काम हमने कल नहीं किया था। अगर आज की क्लास से निकलते हुए कोई आपसे पूछे, मिसाल के तौर पे आज की क्लास से आप निकलो, आपको उस्मान बुज़दार मिल जाए, क्या पढ़ा रहे हैं राइज वाले, आप कहेंगे आज इन्होंने रिपोर्टेबल को रिपोर्ट करना सिखाया है और पिछली क्लास में इन्होंने रिपोर्टेबल निकालना सिखाया था कि रिपोर्टेबल कौन से हैं। पिछली क्लास में रिपोर्टेबल निकालना सिखाया था और इस क्लास में रिपोर्टेबल को रिपोर्ट करना सिखाया।
रिपोर्ट करना।
चलें आ जाए। ओके, किधर है एफ एट? किधर है? और ऊपर गायब तो नहीं हो गया हमारे से? ये पड़ा हुआ है। अच्छा, एक और चीज़ ज़रा मैं देख लूँ, इसको अगर हम यहाँ से पकड़ें और इधर लाना चाहें इसके पास। अच्छा यार एक चीज़ बताओ, वो कौन सा स्टैंडर्ड का अभी मैंने ना ओरिजिनल स्टैंडर्ड खोला है, ये ओरिजिनल स्टैंडर्ड आपको कहाँ से मिलेगा? आपके घर में ना दो वॉल्यूम पड़े हुए हैं, आपके घर में पड़ा हुआ है पा नहीं पाँच, पाँच मेरे ख्याल से शायद किताबें पड़ी हुई हैं, उसमें से सी वन सी टू वाली किताब तो फारिग करें, जो ए वाली किताब है ना, ए में भी A one, A one, A one वाली किताब आप खोलें और ए वन वाली किताब खोल के, आज तो घरों में ही बैठे हैं सारे, तो ए वन वाली किताब, ओ तेरी खैर, ये तो नेट चलाना पड़ेगा इसके लिए, लोडिंग पे टाइम लगेगा, और चला हुआ नेट ज़बरदस्त। अच्छा, तो ए वन वाली किताब खोल के उसमें आपको जो है ओरिजिनल स्टैंडर्ड मिलेगा, तो ओरिजिनल स्टैंडर्ड के अंदर ये चीज़ें आपको नज़र आएंगी। अच्छा चलें छोड़ें, अ, अल्लाह करे ये लोडिंग हो जाए, इसको लोडिंग का टाइम दे देते हैं। हाँ नेट तो चला हुआ है, हो जानी चाहिए। हम मीन वाइल एक और बात कर लें मोहतरम, वो बात ये है जो रिपोर्ट बन जाए उसकी कितनी चीजें रिपोर्ट करनी है। अच्छा, रिपोर्टेबल बनेगा कैसे? 10% टोटल सेल, 10% प्रॉफिट, 10% एसेट, ये डिसाइड करके, इसके लिए लाइबिलिटीज नहीं चाहिए होंगी। जो रिपोर्टेबल बन जाए उसकी क्या-क्या चीजें रिपोर्ट करनी है? External sale, internal sale, total sale, खर्चे, profit, assets, liabilities, interest expense, interest income, उनकी डेप्रिसिएशन, खत्म ही नहीं होती ये स्टोरी, ये भी सारा रिपोर्ट करना पड़ेगा। जब एक रिपोर्ट, तो हमारे सवाल में डेटा नहीं है इंटरेस्ट एक्सपेंस, इंटरेस्ट इनकम का, डेप्रिसिएशन का, इन सारी चीजों का, तो नहीं नहीं डेटर वगैरह नहीं, वो मैं भी लिस्ट आपको दिखाने लगा हूं एक। तो जो चीज रिपोर्टेबल बन जाए, नंबर 1 एक्सटर्नल सेल उसकी, नंबर 2 उसकी इंटरनल सेल, नंबर 3 उसकी टोटल सेल, नंबर 4 उसके ऑपरेटिंग खर्चे, नंबर 5 उसका प्रॉफिट, नंबर 6 उसकी एसेट्स, नंबर 7 उसकी लाइबिलिटीज। जो टू एक्स पे सुन रहे होंगे सुनो उनका क्या हाल हो रहा होगा इस वक्त, वो फोर एक्स पे पहुंचे होंगे। सो 7 में लाइबिलिटीज, और इसके बाद जो है वो इंटरेस्ट एक्सपेंस, उसके बाद इंटरेस्ट इनकम, इसके बाद डेप्रिसिएशन, और ना खत्म होने वाली स्टोरी है, 6-7 आइटम और भी हैं।
Yes.
तो जो रिपोर्टेबल बन जाए उसका क्या क्या रिपोर्ट करना है, लेट्स स्टार्ट डिस्कशन। ये नहीं खुल रहा। अच्छा, जो रिपोर्टेबल बन जाए उसका क्या क्या रिपोर्ट करना है वो मैं आपको बताने लगा हूं। तो यार हाँ, ये एक काम हो सकता है, गुड। ये ना स्टैंडर्ड का एक पैरा है, वो जो हम, आप जरा किताब पे आओ, किताब पे आके अगले सफ़े पे आओ, किताब पे आके अगले सफ़े पे ना एक लिस्ट दी हुई है, ये सारी लंबी सी, दूसरे सफ़े पे, दूसरे सफ़े पे
Four two eight.
4 to 8 पे लिस्ट दी हुई है, काफ़ी लंबी सी। कितने आइटम्स हैं?
Eleven.
Para number कौन सा है?
Eight. Twenty two.
Twenty
22, तो
Twenty-two, twenty-three.
22 और 23। यार ये इस, ये फाइल कहाँ पड़ी होगी? प्रॉपर्टीज इधर जाके पड़ी होगी, इसको पकड़ के हम दोबारा ले आते हैं। लो जी, लें जी, कौन सा पैरा हजरात ने फरमाया?
Twenty three
23। अच्छा जरा पिछले सफ़े पे आओ, आ, एक और पैरा भी था जिसपे वो ऑपरेटिंग सेगमेंट्स पता चले थे कौन से हैं,
five
8 और 5। ये देखो जरा पैरा 5, पैरा 5, पैरा 5 ओरिजिनल स्टैंडर्ड में। An operating segment is a component that engages in business, earn revenue and incur खर्चे। ये पैरा 5 था। और कौन सा था पैरा? पैरा 8। पैरा 8 तो नहीं था यार, वो जो, जो 10% टेस्ट वाला, 10% टेस्ट वाला
Twelve two and thirteen.
13 है ना, 10% टेस्ट वाला, 10% टेस्ट वाला पैरा 13 है।
Yes, sir.
क्वांटिटेटिव थ्रेशोल्ड, रेवेन्यू पे टैक्स लगाना है, प्रॉफिट पे टैक्स लगाना है, एसेट पे टैक्स वो लगाना है 10%, पता है वो, वो ये वाला पैरा है। अगला पैरा कौन सा है अब जो मैं बता रहा हूँ?
ट्वेंटी थ्री। यार ये ट्वेंटी थ्री पैरा है ना, ये है ट्वेंटी थ्री पैरा। अच्छा, ट्वेंटी थ्री पैरा के अंदर आपने क्या क्या डिस्क्लोज करना है यूजर्स को। ये मैं कह रहा था एक ना खत्म होने वाली स्टोरी है। क्या क्या आपने यूजर को डिस्क्लोज करना है। रेवेन्यू फ्रॉम एक्सटर्नल कस्टमर हमने शो किया आज। Revenue from transaction with other operating segments show किया। इंटरेस्ट इनकम हमारे सवाल में डेटा अवेलेबल, इंटरेस्ट एक्सपेंस हमारे सवाल में data available, depreciation and amortisation हमारे सवाल में डेटा अवेलेबल नहीं था। Material items of incomes and expenses, material expense है मेरा ऑपरेटिंग एक्सपेंस, अच्छा खासा एक्सपेंस है ऑपरेटिंग एक्सपेंस, इस वजह से मैंने उसको शो कर दिया था। मटेरियल खर्चे, बड़े बड़े खर्चे। इसके बाद आगे चलो, इनकम टैक्स एक्सपेंस शो करने सबका अलग अलग। जी बिल्कुल। Material non cash items other than depreciation and, यार डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन को नॉन कैश क्यों कहते हैं? क्योंकि सैलरीज कैश में पे की जाती हैं, बिजनेस की एडवर्टाइजमेंट कैश में पे की जाती है, डेप्रिसिएशन तो कैश में नहीं पे की जाती। डेप्रिसिएशन अमोर्टाइजेशन को नॉन कैश कहते हैं। क्या मतलब है material non cash items other than depreciation? Impairment loss, impairment loss ये भी एक क्या है? नॉन कैश है। स्टैंडर्ड तो खोल के आपको लिखने की इजाजत नहीं है, अभी बुक खुलवा के मैं जरा दिखाता हूँ, लेकिन फिलहाल मैं स्टैंडर्ड से आपको चीजें दिखवा रहा हूँ। Clear? So that is all. ये चीजें हमने डिस्क्लोज करनी है और let's come on standard. Standard से इनको पढ़ना शुरू करते हैं। सॉरी, स्टैंडर्ड से पढ़ लिए, किताब पे आते हैं। किताब पे आ जाएं, किताब पे वापस आ जाएं। जी, पेज नंबर 428, डिस्क्लोजर्स। हमने अभी सेगमेंट एनालिसिस की हेडिंग दी थी, ये मैंने अभी नहीं कराया, ये देखो, ये ऊपर वाला मैंने अभी नहीं कराया, ये और ये segment analysis. A measure of profit, क्या डिस्क्लोज करना है हमने? प्रॉफिट। इसके बाद एसेट्स, इसके बाद लाइबिलिटीज, इसके बाद रेवेन्यू फ्रॉम, <coughs> मैंने थोड़ी तरतीब आगे पीछे की हुई है जो स्टैंडर्ड इंटर सेगमेंट रेवेन्यू, इसके बाद इंटरेस्ट इनकम, इसके बाद interest expense, depreciation and amortisation. जरा नीचे सबर सबर सबर। Point eight, other material items of incomes and expenses, that is material items की कुछ मिसालें इसने भी दे दी हैं। राइट डाउन्स, जैसे बैड डेट्स हो सकते हैं, राइट डाउन्स। रिस्ट्रक्चरिंग आप पढ़ोगे I S thirty seven में। कोई डिस्पोजल्स है मेजर आप शो कर सकते हो, कोई कोर्ट केस की सेटलमेंट्स हुई हैं, किसी फार्मा के ऊपर केस हो गया था, पॉलिएस्टर पे केस हो गया था, तो उसकी आप कोई भी खर्चे शो कर सकते हो अलग से, कोई मसला नहीं। पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन को मैंने छोड़ा हूँ। इनकम टैक्स एक्सपेंस और इनकम सीटी सबका अलग अलग करो। ओ तेरी खैर, बड़ा स्यापा पड़ जाता है ये तो। सीटी सबका अलग अलग करो और शो करो। पेपर में आपको अगर शो करना हो तो अलग गिवन होगा। और material non cash items other than depreciation ये कौन सा है जी? मैंने लिखी हुई है बल्कि किताब में मिसाल इंपेयरमेंट यार ये क्या चीज़ है? एंटिटीज इंटरेस्ट इन प्रॉफिट और लॉस ऑफ़ एसोसिएट मुझे ये बताओ कि आपने किसी बाहर की कंपनी के शेयर खरीद लिए, आपको उसके प्रॉफिट एंड लॉस में इंटरेस्ट होगा या कोई इंटरेस्ट नहीं होगा? इंटरेस्ट होगा। और अगर आपने किसी कंपनी के शेयर नहीं खरीदे हो तो आपको उसके प्रॉफिट और लॉस में इंटरेस्ट होगा? नहीं होगा। अभी पैकेजेस की मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाता हूँ तो आप प्रॉफिट देख लेते हो, लेकिन आपको कोई खुशी या गम नहीं होता कि आपने कहा मेरी बुला से मेरी कंपनी नहीं है। क्लियर? ये एसोसिएट क्या होता है यार? एंड जॉइंट वेंचर भाई हमें तो बिल्कुल नहीं पता एसोसिएट जॉइंट वेंचर क्या होता है। एसोसिएट तो हम कंसोलिडेशन में पढ़ेंगे जिसके हमने 20 से 50 परसेंट शेयर्स बाय किए हों। एसोसिएट हम कंसोलिडेशन में पढ़ेंगे जिसके हमने 20 से 50 परसेंट के दरमियान शेयर्स बाय किए हों। जॉइंट वेंचर तो हम सीए फाइनल में पढ़ेंगे। इक्विटी मेथड तो हम I S twenty eight में पढ़ेंगे। ये लफ्ज ही आज पहली दफा पढ़ा है। फाइफो मेथड पढ़ा हुआ है, वेटेड एवरेज पढ़ा हुआ है। ये इक्विटी मेथड पता नहीं क्या, ये इक्विटी मेथड हम लिखें I S twenty eight में पढ़ेंगे। तो मुझे बता दो, कभी कभी यहाँ तक हो जाता है कि ओवरऑल कंपनी फार्मा को इजाजत देती है तू किसी के शेयर खरीद ले, ओवरऑल कंपनी केमिकल को इजाजत देती है तू अलग किसी के शेयर खरीद ले। तो अगर किसी ने किसी के शेयर खरीदे हुए हैं तो उनका उनके प्रॉफिट्स में इंटरेस्ट होगा या लीस्ट इंटरेस्टेड होंगे? इंटर, अगर शेयर खरीदे हुए हैं, अगर शेयर खरीदे हुए हैं तो interest in profits of associates. Associates कौन होते हैं? इन्वेस्टी, जिनके हमने शेयर खरीदे हो या जिन्होंने हमारे शेयर खरीदे हो, जिनके। और एंटिटी कौन है? इन्वेस्टर। हमारी बात हो रही है, हमारी बात हो रही है जिन्होंने शेयर खरीदे हुए हैं। अगर पीटीसीएल यूफोन के शेयर खरीद ले तो पीटीसीएल कौन है? इन्वेस्ट। पीटीसीएल यूफोन के शेयर खरीदे तो पीटीसीएल कौन है? इन्वेस्टर। और यूफोन कौन है? इन्वेस्टी, जिसके शेयर हमने खरीदे हुए हैं। तो सिमिलरली अगर हम किसी के शेयर खरीद लें तो हम इन्वेस्टर हैं। अगला क्या है? इन्वेस्टी। तो अगर कोई हमारे इन्वेस्टी वगैरह है, एसोसिएट्स वगैरह, जॉइंट वेंचर्स वगैरह, उनके प्रॉफिट में हमारा इंटरेस्ट होगा या लीस्ट बॉदर्ड होंगे? इंटरेस्ट होगा। अगर वो कोई इंटरेस्ट है प्रॉफिट्स में, यानी प्रॉफिट का कुछ हिस्सा आपको मिल रहा है तो वो यूजर को बता दे। नेक्स्ट मोहतरम, एक होती है इन्वेस्टमेंट, एक होता है उसका प्रॉफिट।
एक होती है इन्वेस्टमेंट, एक होता है उसका प्रॉफिट। जैसे एक सादा सी बात करूं, आपको एक बड़ी ज़बरदस्त सी मिसाल दूं, इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट में क्या फ़र्क है? आपने नहीं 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 बिल्कुल आसान सी मिसाल, सादा सिंपल लाइफ की एग्जांपल। आपने एक रिक्शा खरीदा, रिक्शा आपको मिला साठ हजार का, ये आपकी इन्वेस्टमेंट है। साल में आपने रिक्शे से कमाया दस हजार रुपया, ये आपका प्रॉफिट है। तो इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट, इन्वेस्टमेंट क्या होती है कि मैंने दस लाख रुपए के यूफोन के शेयर खरीदे, ये इन्वेस्टमेंट है, और उसमें से दस लाख में से इस साल मुझे लाख रुपया यूफोन ने कमा के दिया, it is my profit. ऊपर जिक्र हो रहा है नाइन में प्रॉफिट्स का, और नीचे का जिक्र हो रहा है इन्वेस्टमेंट कितनी की हुई है associate में।
Sir,
ऊपर एसोसिएट के प्रॉफिट में आपको कितना हिस्सा है और नीचे क्या है, लेकिन ये कंसोलिडेशन की सारी बातें हैं। बहरहाल इन्वेस्टमेंट कितनी की हुई है आपने बोले एसोसिएट में, या इन्वेस्टमेंट कितनी की हुई है जॉइंट वेंचर में, जिसे अकाउंट फॉर किस मेथड के तहत कर रहे हो पता नहीं, कोई फाइव वेटेड एवरेज जैसा मेथड होगा, इक्विटी मेथड। आगे बढ़े यार, ये बड़ी मजे की चीज है, addition to non current assets, addition to, sir ये भी तो एसेट्स हैं मोहतरम, ये तो कैरी डाउन एसेट्स होंगे,
yes sir.
ये भी तो एसेट्स हैं, ये तो कैरी डाउन एसेट्स होंगे। ये क्या है? Addition to non current asset. Pharma की कितनी नई बिल्डिंग्स खरीदी, पॉलिएस्टर की कितनी नई बिल्डिंग्स खरीदी, ये एसेट्स नहीं होंगे। ये जो एसेट्स है ना, ये ये जो सफे के टॉप पे एसेट्स आ रहे हैं हमारी बुक में, ये तो कैरी डाउन एसेट्स होंगे। और ये क्या होगा मोहतरम? Additions to non current assets. Exclusions छोड़ें, लीव it, exclusions छोड़ें, ये तो इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट्स आपके सिलेबस में भी नहीं है। Benefits assets arising under insurance contract post employment, deferred tax asset, deferred tax asset show करने की जरूरत नहीं है। नॉन करंट एसेट में डेफर्ड डेफर्ड टैक्स एसेट को तकसीम करने की जरूरत नहीं है। Deferred tax asset overall business का निकलता है, अगर उधर डेफर्ड टैक्स एसेट का इधर भी स्यापा डाल दिया तो मुश्किल हो जाएगा। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स भी I F R S nine लिख लें, फिर समझ आएंगे। The amount of this if these are included in segment assets, अगर ये सेगमेंट एसेट्स में पड़ी हैं तो यूजर्स को डिस्क्लोज कर दें। अच्छा यार, ये दो दो नई चीजें आई हैं, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट और addition to non current asset, ये भी जाके ओरिजिनल स्टैंडर्ड में देख लेते हैं, अलग ने मिल जाएं। हाँ, ओरिजिनल स्टैंडर्ड में पैरा 24 में अवेलेबल है। Amount of investment in associates and amount of additions to non current assets, other than वाली बातें भी यहाँ लिखी हुई हैं। हाँ यार, मुझे ना अभी ये जहन में आया, आपके जहन में ना कंफ्यूजन आ सकती है।
क्या कंफ्यूजन आ सकती है? सर जो दुनिया का स्टैंडर्ड है ना, वो शुरू हो रहा है कहाँ से? वो शुरू हो रहा है revenue from external customer, internal customer, interest income, interest expense से। सर वो यहाँ से शुरू हो रहा है दुनिया बनाने वालों का स्टैंडर्ड। दुनिया का स्टैंडर्ड देखें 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 सर, पैरा 23 खोलें, दुनिया वालों का स्टैंडर्ड यहाँ से शुरू हो रहा है, external customer, internal, interest revenue और ये। सर दुनिया के स्टैंडर्ड में तो लिखा ही नहीं हुआ कि एसेट्स भी शो करें, लाइबिलिटीज भी शो करें, और देखो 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 प्रॉफिट्स भी शो करें। सर जी आपने कहाँ अपने से बना लिया कि एसेट भी शो करने होते हैं, प्रॉफिट भी शो करने होते हैं, लाइबिलिटीज भी शो करनी होती हैं। तो मोहतरम स्टैंडर्ड अपने घर में ढूंढ के हाईलाइट कर लें, प्रॉफिट भी शो करने होते हैं, एसेट्स भी शो करने होते हैं, लाइबिलिटीज भी शो करनी होती हैं। ये तो ऊपर ही इसने लाइन में लिख दिया, फिर नीचे ज़्यादा डिटेल चीज़ों की दे दी। आप मुझे बता दो, अब अपने घर में सिर्फ ये चीज़ें हाईलाइट करनी है जो मैंने अंडरलाइन की हुई हैं, ठीक है। आप मुझे बता दो क्या क्या चीज़ें हैं, याद नहीं करके जाना पेपर में, स्टैंडर्ड साथ खोल लेने हैं, क्या क्या चीज़ें हैं जो मैंने यूजर्स को डिस्क्लोज करनी है।
Profit asset liability
profits, assets, liabilities. कोई एक जहन में रखो ना, मिसाल के तौर पे केमिकल डिपार्टमेंट है, केमिकल डिपार्टमेंट का प्रॉफिट बताना है, केमिकल डिपार्टमेंट के एसेट्स बताने हैं, केमिकल डिपार्टमेंट की लाइबिलिटीज बतानी है। इसमें आपके जहनों में कुछ सवाल हो रहे होंगे, कौन सी एसेट्स कौन सी लाइबिलिटीज, ये इंशाल्लाह मैं कल डिस्कस करूंगा। एक्सटर्नल सेल बतानी है केमिकल की, इंटरनल सेल बतानी है केमिकल की। अगर केमिकल ने कोई पैसा बैंक में इन्वेस्ट किया हुआ है तो उस पर इसको इंटरेस्ट मिला वो बताना है। अगर केमिकल के लिए कोई लोन लिया, उस लोन पे इंटरेस्ट पे किया वो बताना है। केमिकल के एसेट्स की डेप्रिसिएशन बतानी है और केमिकल के मटेरियल्स इनकम्स एंड एक्सपेंसेस बताने हैं। और ये छोड़ें, केमिकल का इनकम टैक्स एक्सपेंस वगैरह बताना है, केमिकल के मटेरियल नॉन कैश आइटम्स बताने हैं जैसे इंपेयरमेंट लॉस वगैरह, और केमिकल की इन्वेस्टमेंट्स बतानी है और कंपनीज में कितनी हुई हुई हैं, और केमिकल ने कितने नए एसेट्स खरीदे। जरा नजर मारें,
sir जो इनकम टैक्स एक्सपेंस सीटीई जो निकालने
सिटी को तो तोड़ तोड़ तोड़, तोड़ के आपको दे देगा सारे डिपार्टमेंट्स में। अम, यार ये किस पेज पे था, कोई नोट का नंबर याद है? ये जो पैकेजेस में था, ये ये देखो यार, ये देखो, नजर तो आपको नहीं आ रहा होगा। टोटल रेवेन्यू भी इन्होंने बताया हुआ है, इंटर सेगमेंट भी डिस्क्लोज किया हुआ है, एक्सटर्नल भी डिस्क्लोज, इन्होंने उल्टा किया है, इन्होंने एक्सटर्नल एंड पे लिखा है, टोटल ऊपर लिखा है, हम और तरह करते हैं। इन्होंने इंटरेस्ट इनकम भी बताई हुई है, शायद है ही नहीं, इन्होंने कोई पैसे कहीं रखे नहीं हुए। इन्होंने इंटरेस्ट डेप्रिसिएशन भी बताई हुई है, सेगमेंट्स के प्रॉफिट्स भी बताए हुए हैं, सेगमेंट का टैक्स भी बताया हुआ है, और सेगमेंट के नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी बताया हुआ है, और सेगमेंट के एसेट्स भी बताए हुए हैं, और सेगमेंट्स की लायबिलिटीज भी बताई हुई हैं।
एक्सपेंस
Yes.
वो सारी चीजें इन्होंने डिस्क्लोज की हुई हैं। तो ये कम से कम चीजें हैं जो आपने यूजर्स को क्या करनी है, डिस्क्लोज करनी है। ओके, डेप्रिसिएशन, अमोर्टाइजेशन सब कुछ अवेलेबल है यहाँ पे।
तो मुझे बताओ आज हम क्यों नहीं ऐसा कर सके? हमारा भी तो दिल चाह, हमारा भी तो दिल चाह रहा था कि para number, para number कौन सी है ये दो para number है 23 और 24।
Data twenty four
तो हमारा भी तो दिल चाह रहा था कि पैरा नंबर 23 और पैरा नंबर 24 के सारे डिस्क्लोजर बना के दिखाते यूजर्स को, लेकिन हमारे सवाल में सिर्फ ये डाटा अवेलेबल था।
गिवन ही नहीं हमारे पास नहीं।
अ, इधर थोड़ी सी और चीजें ऐड करवा दूं अगर आपको कोई याद रह गई हैं। इंटरेस्ट एक्सपेंस हमारे सवाल में अवेलेबल नहीं था, इंटरेस्ट इनकम हमारे सवाल में अवेलेबल नहीं थी, डेप्रिसिएशन हमारे सवाल में अवेलेबल नहीं थी।
डेप्रिसिएशन
बोलते रहो आगे, नहीं नहीं देखे बगैर बताओ।
मटेरियल
नॉन कैश
कोई नॉन कैश आइटम्स इसके अलावा जैसे इंपेयरमेंट लॉस वगैरह नहीं था, एसोसिएट्स की इन्वेस्टमेंट्स कोई नहीं थी, नॉन करंट एसेट्स की एडिशंस वगैरह सवाल के अंदर नहीं दी हुई थी। अगर दी होती तो लाइबिलिटीज को जैसे उठाया है उनको भी वैसे उठा लेते, अगर दी होती तो ऑपरेटिंग खर्चों को जैसे उठाया हुआ है उसको भी उठा लेते।
सर उसको भी इस तरह होगा।
अब वो बनाने को 15 नंबर का सवाल बना दे, उसी चीजों को उठाना ही है। <coughs> जैसे ये दोनों ही चीजें उठानी आपने सवाल से सीख ली, इसी तरह कल कल को कोई और चीजें आ गई तो उठा के लिख लेंगे यहाँ पे। ओके चलें जी, ओवर करते हैं यार, काफी हो गई हैं चीजें अब। आम, किताब में वापस आ जाए। हाँ किताब तो काफी ऊपर पड़ी हुई है
four twenty
financial statements में। हाँ जी किताब में आ जाओ यार, ये ना, आ, एक दो लाइनें पढ़ के फिर क्लोज करते हैं। पेज 428 का टॉप, I F R S 8 की डिस्कशन क्लोज करते हैं। Page 420, non reportable operating segments.
eight
बोलो
non reportable operating segment
Non reportable operating
कुछ भी नहीं, मैंने क्या बताना है आपको नॉन रिपोर्टेबल ऑपरेटिंग सेगमेंट्स। आप मुझे बताओ non reportable operating segments. Chemical, soda और फार्मा का नाम बताओ।
reportable
अच्छा एक मिनट, इन पांचों का नाम बताओ।
operating segment
operating Segments, excellent, शुक्र है सुबह से जो हम करें फायदा हो गया।
operating segment.
इन पांचों का नाम,
Operating segment.
operating segment
Chemical, soda और फार्मा का नाम
Reportable operating segment.
reportable
Reportable operating segment, और पॉलिएस्टर और पेंट का नाम non Reportable operating segment.
Non reportable operating segment. Yes.
Non, non reportable के लिए अलग कॉलम डालना है, उस कॉलम का नाम है ऑल अदर सेगमेंट्स।
Reportable operating कर लेंगे।
अब ये स्टैंडर्ड का पैरा नंबर 13 है। Operating segments that do not meet any of the quantitative thresholds may be reported.
Yes. Sir.
Oh, may be reported separately if management believes that information would be useful to users.
Yes.
पहले तो इस बात का मुझे मतलब बता दो।
अगर मैनेजमेंट को लगता कि
अगर मैनेजमेंट समझे कि पॉलिएस्टर जरूरी है तो फिर पीछे पेंट ही रह जाना है, एक कॉलम हो।
तो ये भी डिस्टर्ब
चलो, अगर मैनेजमेंट समझे कि पॉलिएस्टर का इंफॉर्मेशन बताना फिर भी जरूरी है तो ठीक है, पॉलिएस्टर आप जो है फिर डाल दें कॉलम।
Yes sir.
इसका क्या मतलब है? स्टैंडर्ड थोड़ा लीवरेज दे रहा है, थोड़ी रिलैक्सेशन दे रहा है, ज्यादा टाइट रूल्स नहीं लगा रहा।
Sir के ज़रूरत है करना है।
टाइट रूल क्या होते? बस तुम्हारे कितने रिपोर्टेबल हैं? जी हमारे 3 रिपोर्टेबल हैं, बस 3 को शो कर दो, नहीं, स्टैंडर्ड ये नहीं कह रहा, हमने स्टैंडर्ड को जाके कहा स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड ये मेरा नॉन रिपोर्टेबल है। स्टैंडर्ड ने कहा कोई मसला नहीं यार, अगर तुम्हारा दिल चाह रहा है इसको शो करना तो शो कर दो, कोई मसला नहीं, तुम्हारी मर्जी है यार, हम मना नहीं कर रहे। तुम्हारा दिल चाह रहा है ज्यादा इन्फॉर्मेशन देने को, ज्यादा इन्फॉर्मेशन देने में स्टैंडर्ड मेरा नहीं कल मसला करता है, तो ज्यादा इन्फॉर्मेशन देनी है दे लो।
Yes sir.
तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एमसीक्यू के एतबार से। अगर एक चीज नॉन रिपोर्टेबल है और मैनेजमेंट चाहती है मैं उसे रिपोर्ट करूं तो इजाजत है, है।
Yes sir है।
Other operating segment that do not meet thresholds may be reported. Thresholds कौन से होते हैं? थ्रेशोल्ड छोड़ें, वो जो टेस्ट वन और टेस्ट टू हमने लगाए हुए हैं 75% और वो वाले। लेकिन अगर मैनेजमेंट सोचती है कि मैंने उनको नहीं शो करना अलग, जैसे हमारे सवाल में, फिर क्या करें? Non reportable are required to be combined. Non reportable are, देखो, non reportable are required to be combined.
Required to be combined. Combined.
Non-reportable are required to be combined by IFRS 8 to be combined and disclosed in all other segments category and will be disclosed as, इसलिए ऑल अदर सेगमेंट्स पेपर में अदर लफ्ज, बुक में अदर लिखा हुआ था, मैंने अच्छा लफ्ज लिखवा दिया स्टैंडर्ड्स उठा के, and we reported all other operating segments.
All other segment.
Separate from other reconciling items in reconciliation. Reconciliation तो पढ़ी नहीं, इसलिए इतनी सी लाइन आपको समझ नहीं आएगी। आखिरी लाइन समझ आ रही है?
Source of revenue भी दिखाना है others.
क्या मतलब? Entity must disclose a source of revenue in the all other segments category.
All other segment की जो है वो किसको सेल कर रहे हैं वो?
नहीं, सोर्स ऑफ रेवेन्यू आपने ना कहीं यूजर को नीचे लिख के बता देना कि all other segments include polyester and paint, लेकिन ब्रेकअप नहीं देने ये वाले कि ऑल अदर सेगमेंट की सोर्स ऑफ रेवेन्यू क्या है, source of revenue क्या है।
Yes sir
मिसाल के तौर पे राइज वाले कहते हैं सी ए, ए सी सी ए, सीमा, ये तीन चीजें हम करा रहे हैं। अब यूजर्स ने कहा ऑल अदर चलो तुमने इकट्ठे तो कर दिए हैं, ऐसी तरह बताओ ऑल अदर हैं क्या? आपको यार वो एफ ए की थोड़ी सी क्लासें करवाई थी, एक दफा एफ एस सी की करवाई थी और कुछ मैट्रिक की करवाई थी, तो ये जरा हमने ऑल अदर में डाल दी है। तो ऑल अदर की सोर्स ऑफ रेवेन्यू को अंडरलाइन करके लिख लो, यानी कहां कहां से कमाया, कहां से कमाया पैसा, nature, nature, all other source of revenue से मुराद नेचर, यानी कहां से पैसा कमाया इनमें। नहीं नहीं मुझे पता है। चलें जी, अब ये जनरल डिस्क्लोजर्स वाली बात रहेगी हमारी, ये इंशाल्लाह कल करेंगे। ठीक है यार, I S forty one निकालो, I S forty one, बल्कि उसमें जो लेक्चर नोट्स वाला है वो निकाल लो। होमवर्क अब कोई भी नहीं है, सिर्फ पास पेपर का क्वेश्चन वन ही है आपका।
यार ये पेज 850 है, क्वेश्चन नंबर 9। अच्छा सवाल की रिक्वायरमेंट पढ़ो यार। बायोलॉजिकल एसेट्स कितने आने चाहिए बैलेंस शीट में, ठीक है, तो इसलिए नीचे आपने सोल्यूशन नहीं देखना, बायोलॉजिकल एसेट्स कितने आने चाहिए।
यस।
अच्छा जी, trees grown for use as lumber, आपको क्या लग रहा है ये ट्री ग्रो कर दिए हैं लकड़ी काटने के लिए या ये ट्री कट गए हैं और लकड़ी कटी पड़ी है?
ग्रो कर।
ये डी है।
तो इसका मतलब है ट्रीज अभी लगे हुए हैं या उतरे हुए हैं, ये बता दो। लगे हुए हैं या उतरे हुए हैं? लगे हुए हैं, तो ट्रीज ग्रोन लिखा हुआ है ना, कट तो नहीं चुके हुए, इसलिए जब तक ट्रीज लगे हुए हैं तो जिंदा हैं, तो ये बायोलॉजिकल एसेट है। अच्छा सवाल पूछ रहे कि बायोलॉजिकल एसेट का टोटल बताओ, इस 44 को लिख दूं टोटल करने में। आगे चलें, ट्रीज कल्टीवेटेड, लगाए हैं, कल्टीवेट का मतलब नहीं होता कुल्हाड़ी पकड़ के काटे हैं, ट्रीज लगाए हैं कि उनसे फ्रूट आए और उनकी लकड़ी भी आ जाए, इसलिए लगा दिए हैं। फ्रूट भी आ जाए और उनकी लकड़ी भी आ जाए, ये बियर प्लांट नहीं है, ये कोई ऐसे ट्रीज हैं जो लगते ही लकड़ी के लिए भी हैं और फल के लिए भी हैं, तो इसको बियरर प्लांट नहीं कह सकते, क्योंकि बियरर प्लांट में तो लकड़ी की मकसूद नहीं होती थी, एंड पे स्क्रैप सेल के तौर पे आती थी। अब पता नहीं ये कौन सा ट्री होगा, हो सकता है कोई ऐसा ट्री होता हो जो थोड़े थोड़े फल दे और उसको लकड़ी भी इस्तेमाल होके फायदे, फायदे की हो। हमने तो बेसिक रूल पे चलना है, तो ये बेयरर प्लांट क्यों नहीं है लिखें, क्योंकि ये इसमें लकड़ी भी लगवानी है। यार एनुअल क्रॉप्स, एनुअल क्रॉप्स आपको क्या लग रहा है, कट गई हैं या लगी हुई हैं? यार कल्टीवेटेड, वो क्या कहते हैं, हार्वेस्टेड तो नहीं लिखा हुआ, तो मैंने तो यही अजम्पशन ली है कि लगी हुई हैं। तो चलो पेपर में अजम्पशन दे देना, फिर अजम्पशन दे देना अगर थोड़ी सी कंफ्यूजिंग सी बात लग रही है। वैसे मैंने एक, वैसे मैंने एक किताब से ये सवाल उठाया हुआ, पता नहीं बाहर की कोई किताब थी, तो ठीक है, फिर आई कैप ज़्यादा वेग चीज़ों को नहीं रखता, लेकिन एनुअल क्रॉप्स पे डिस्कशन कर लेते हैं। अगर लगी हुई हैं, आलू वगैरह जब तक लगे हुए हैं तब तक बायोलॉजिकल एसेट, और जब कट गए तो अगर आपको कंफ्यूजन हो रही हो पेपर में तो कोई नोट दे देना, ठीक है। मैंने फिलहाल ये अज्यूम किया है, मैंने फिलहाल ये अज्यूम किया है कि लगे हुए हैं, कटे नहीं हुए, तो फिर इनको किस में डाल दें, बायोलॉजिकल। और अल्लाह का शुक्र है कि सवालों में हमें ये मसला नहीं आ रहा, एमसीक्यूज भी कर लिए हैं। बियरर प्लांट्स जीरो लिख दूं आगे, क्योंकि मुझे, मैं किसका टोटल करना चाह रहा हूँ, बीए का। बीए का जीरो, जीरो नहीं समझ आ रहा तो 52 लिख के काट देता हूँ, जो भी पसंद आए, इसको टोटल में नहीं लेना। आगे चलें जी, fruits growing on, fruits growing on bearer plant, fruits growing on bearer plant. मैं जरा थोड़ी सी इस पर डिस्कशन चाहूंगा। जब तक आम दरख्त पे लगा हुआ है तो दरख्त बियरर प्लांट है, आम बायोलॉजिकल एसेट है क्योंकि वो जिंदा प्लांट में लगा हुआ है, तो आम बायोलॉजिकल एसेट है, आम at the point of harvest agricultural produce है, और पल, और आम जब गिर गया नीचे जमीन के ऊपर तो फिर इन्वेंट्री है। प्लकिंग के टाइम पे
At the time of
और
at the point pluck, plucking, plucking नहीं होती बालों की, लोग प्लकिंग करते हैं, प्लकिंग के टाइम पे वो क्या है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस। तो प्लक होकर नीचे गिर गया इन्वेंट्री, लेकिन जब तक ग्रो हो रहा है अभी biological asset. Okay, dogs for security purpose, इस पे I S सोलह लगेगा ना यार, इस पे I S सोलह, ये एग्रीकल्चरल एक्टिविटी नहीं है, न, लिखो not an agricultural activity, तो बायोलॉजिकल एसेट तो होगा ही नहीं ये। माना कि ये लिविंग एनिमल और प्लांट है, लेकिन फिर भी नहीं इधर।
Yes.
शीप का रेवड़, शीप का रेवड़ बायोलॉजिकल एसेट है।
Biological Yes.
आगे चलें, वूल sheared from sheep, shear हो चुकी है शीप से, ये तो बायोलॉजिकल है, ये तो at the point of harvest या उसकी डिस्कशन की जरूरत नहीं, शियरिंग हो चुकी हुई है तो ऑब्वियसली ये बायोलॉजिकल एसेट नहीं है।
At the time of harvest.
At the point of harvest ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, आफ्टर हार्वेस्ट ये इन्वेंट्री है। आओ अगले सफे पे, question ten, question ten, Qasim Ali Shah corporation operates mango plantation and produces mango juices. Operates mango plantation and produce mango juices. अच्छा जी यार, आप ना अभी ये नहीं पढ़ना आपने, ठीक है। आप बता दें मैंगो ट्रीज, इधर देखें, आ, इधर देखो, बायोलॉजिकल एसेट हैं, पीपीई हैं या इन्वेंट्री है। मैंगो ट्रीज बोलो जल्दी, बायोलॉजिकल एसेट चपेट मारूं तुम्हें, मैंगो ट्रीज बायोलॉजिकल एसेट है, बायोलॉजिकल एसेट बियरर प्लांट वाले हैं।
Yes.
अगर खाली बायोलॉजिकल एसेट बोलोगे तो वो I S forty one में चले जाएंगे, ठीक है। तो बायोलॉजिकल एसेट तो शायद इसे कह दो, लेकिन इसे बायोलॉजिकल एसेट की एक्सेप्शन में डाला करो। ये बियरर प्लांट है, ये क्या है, beer plant है, और इस पे कौन सा स्टैंडर्ड लगना है, I S सोलह।
Very
ओ यार ना कर, I S सोलह लगना है, शुक्र है सही सवाल कराया जा रहा है, मुझे तो परेशानी हो रही है। मैंगो ट्री, वो डायग्राम में दिखाई है इतनी बड़ी बड़ी मैंगो ट्री, और ट्री के ऊपर शाख पे उंगली रखता था, आप फिर बोलते थे ये बियर प्लांट है, जब मैंगो पे उंगली रखता था फिर कुछ और बोलते थे, आज कुछ और बोल रहे हैं। तो मैंगो ट्री क्या है, बोलो बोलो, मैंगो ट्री क्या है?
वो मैं सोचा था कि आपको
I S sixteen bearer plant, कई साल तक प्रोड्यूस देंगे।
Yes.
Mango fruits awaiting ripening attach to the trees, अभी राइप हो रहे हैं, पक रहे हैं, तो इनको अभी तक हम ना इन्वेंट्री कह सकते हैं ना एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, क्योंकि अभी लगे हुए हैं साथ, इसलिए इनको क्या कहेंगे तब तक? बायोलॉजिकल एसेट। मैंगो जब तक लगा हुआ है at the point of harvest
I S
I S forty one agriculture produce, after harvest
inventory.
I S two.
Inventory. Mango fruits harvested at year end, अच्छा कुछ मैंगोज लगे होंगे, कुछ मैंगो हार्वेस्ट हो चुके हैं, बड़ा बिजनेस है हमारा, कुछ अभी लगे होंगे मैंगोज, कुछ मैंगोज हार्वेस्ट हो गए हैं but still lying in stock, इस पे क्या लगेगा?
Yes.
Twenty I S two.
I S two. Mango juices in stock, <laughs> ये तो यार I S to ही लगेगा, मैंगो जूसेस इन स्टॉक, तो जूस भी बन चुका हुआ है इसका, इसे आप कहते हैं मेरा तो जूस ही निकल गया, लैंड बस हो गई है मेरी, लैंड, लैंड पे क्या लगेगा? I S सोलह, रोड्स पे, और यार सारी चीज़ों पे I S सोलह लगेगा भाई,
Property plant. Yes sir.
I S सोलह लगेगा। क्लियर? अच्छा जी, अब आप मुझे बता दो मोहतरम, I S सोलह में मैं कौन सा मॉडल यूज कर रहा हूँ? अब बोल देना यार, कौन सा मॉडल यूज कर रहा हूँ I S सोलह में? कॉस्ट मॉडल। चलो आगे चेक के रखो काम। अगर कॉस्ट मॉडल यूज कर रहा हूँ तो मैंगो ट्रीज, मैं स्काई ब्लू से हाईलाइट करता हूँ, मैंगो ट्रीज कॉस्ट मॉडल पे रहेंगे, लैंड भी कॉस्ट मॉडल पे रहेगी, रोड्स भी कॉस्ट मॉडल पे रहेंगी, प्रोडक्शन प्लांट भी कॉस्ट मॉडल पे रहेगा, तो ये सारी चीजें मेरी कॉस्ट मॉडल पे रहेंगी। क्लियर? इसलिए मैं सिग्नल दे रहा हूं, मुझे इनकी फेयर वैल्यूज नहीं चाहिए। और पागल है, कॉस्ट टू सेल भी पता नहीं क्यों माइनस की हुई है। Estimated selling price less estimated cost to sell भी मुझे नहीं चाहिए, मुझे इनकी कैरिंग अमाउंट्स चाहिए, Cost minus depreciation.
Yes.
तो मैं बैलेंस शीट में इसमें किसको, किस मैंगो ट्रीज को किस पे लेके जाऊंगा? इसको मैं काट दूं,
Yes, ज़रूरी है।
Yes.
इसको मैं काट देता हूं, मैं कैरिंग अमाउंट पे लेके जाऊंगा, क्योंकि रिवैल्यूएशन मॉडल यूज कर रहा हूँ, cost model, cost model land को भी थ्री मिलियन पे, सीमेंटेड रोड्स को भी नाइन लाख पे और चौबीस लाख पे।
Cost
इन चारों को मैंने टिक कर लिया, इन चारों को टोटल करूंगा, ये मेरा पीपी का टोटल आ जाएगा, What ever the total में भी।
Yes.
बस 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 क्लास खत्म हो रही है, अटेंटिव रहें।
Yes sir.
यार ये जो दो इन्वेंट्रीज के आइटम्स हैं, जो फ्रूट कटे पड़े हैं और जो जूस बने पड़े हैं, इनको किस पे शो करना है?
Okay.
I S to पे।
Yes sir.
इनको किस पे शो करना है? I S to पे। अच्छा मोहतरम, जब इनको मैंने I S to में शो करना है तो इनके ऊपर जो है वो डिस्कशन कर लेते हैं कि इनको कैसे शो करना है। अच्छा, I S to में क्या लफ्ज यूज होता है यार?
N R.
Fair value minus cost to sell या estimated selling price less cost to sell? किसी को याद आ रहा हो यार?
Estimated selling price.
Estimated selling price less Cost to sell.
Estimated selling.
अच्छा, अब मजे की बात सुनो, जरा गौर से बात सुनना, ये डिस्कशन मजे की है। मैंगो फ्रूट्स की, मैंगो फ्रूट्स है या मैंगो जूस है डब्बों में? मैंगो फ्रूट्स हैं। Mango fruits harvested at year end but still lying in mango fruits है। ये मैंगो पड़े हुए हैं, शायद फ्रीजर में रखे हों या जैसे हमने स्टोर किए हों, मैंगो फ्रूट्स हैं। ये जब मैंगो फ्रूट्स कटे होंगे तो इनकी fair value minus cost to sell इकतीस बारह उन्नीस को उन्नीस सौ, और कट के हमने स्टोर कर लिए होंगे स्टोर रूम में, तो उस वक्त उनकी एनआरवी है ये।
Yes sir.
<coughs> मैंने आपको कहा था कि जिस दिन कटेंगे उस दिन की fair value minus cost to sell इनकी कॉस्ट बनेगी,
Yes sir.
उसके बाद
और उसके बाद ईयर एंड पे अगर पड़े रह गए तो एनआरवी से कंपेयर करेंगे।
NRV compare करेंगे। Yes sir.
अब ये कॉस्ट है,
ये N R
Yes sir, ये NRV.
ये एनआरवी है, दोनों में से लोअर तो बराबर है दोनों, इसलिए बताएं इन्वेंट्री में ये कितने पे जाएगा?
N R nineteen hundred.
1900 पे। क्लियर? अच्छा, अब बात कर लेते हैं mango juices in stock. Mango juices in stock, ये जो मैंगो जूसेस है ना, मैंगो जूसेस पे तो I S forty one भूल ही जाओ। मैंगो जूसेस पे इसलिए I S forty one भूल जाओ कि जो मैंगो है ना, मैंगो, ये देखना मैंगो, जो मैंगो है ना मैंगो, उस पे पॉइंट ऑफ हार्वेस्ट पे I S forty one लगता है,
Yes sir. Yes sir. उसके बाद फिर inventory होता है।
उसके बाद I S
उसके बाद I S to लगता है। इसलिए मैंने ये दोनों डिस्कशन की थी उन्नीस सौ की। लेकिन जो डब्बा है, डब्बा मैंगो जूस इन स्टॉक, उसकी बात करो,
वो I S to लगेगा।
मैंगो जूस के ऊपर तो I S to लगेगा ना, मैंगो जूस के ऊपर तो छोड़ो I S forty one, तो मैंगो जूस पे जब I S to लगेगा तो I S to में कोई मॉडल नहीं है fair value minus cost to sell, ये I S forty one का मॉडल है, ये छोड़ो परे। इसमें estimated selling price minus cost to sell आता है। आज एक बात करता हूँ, आप भी आए बैठे हो, I S two I S forty one में फर्क है। I S to कहता है एन आर बी पता है क्या होती है? Estimated selling price minus cost to sell. I S forty one कहता है fair value minus cost to sell पे चीज़ों को रखना है। एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस पता है क्या होती है? एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस होती है कि अगर फेयर वैल्यू से ऊपर किसी बंदे से मैंने बात कर लिया ना बिकवाने की, तो उसको उस प्राइस पे शो करूंगा। I S to ये नहीं होता कि fair value minus cost to sell, I S two कहता है estimated selling price minus cost to sell.
Yes sir.
तो वैसे भी बताओ fair value minus cost to sell वाला मॉडल किसमें है?
I S
I S forty one में। मैंगो जूस खुद क्या है यार, बता दें मैंगो जूस खुद क्या है? इन्वेंट्री। तो जब मैंगो जूस इन्वेंट्री है तो I S forty one से तो बाहर निकल गई, तो जब इन्वेंट्री है तो फिर इसको इन्वेंट्री को एस्टिमेटेड एनआरवी पे शो कर दें, लेकिन इसकी कैरिंग अमाउंट ये है।
आप बता दो। कैरिंग अमाउंट इन्वेंट्री की ये है यानी कॉस्ट और एनआरवी ये है।
Yes sir.
इन दोनों में से लोअर बताओ। बोलो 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 बोलो। इन दोनों में से लोअर बताओ। ये और ये, इनमें से लोअर। कैरिंग अमाउंट का क्या मतलब होता है? फ़िलहाल किताबों में कितने पे पड़ी हुई है?
Yes.
एक हज़ार की। फ़िलहाल किताबों में एक हज़ार की पड़ी हुई है, लेकिन दे के कितना जा सकती है?
बारह
बारह सौ। अब बताओ ए, किस पे शो करें?
लोअर
लोअर के ऊपर। क्लियर?
Yes sir.
और आखिरी चीज़, बस ठीक है, खत्म हो गई सारी चीजें।
ठीक।
ओवर। बायोलॉजिकल एसेट्स, हाँ बायोलॉजिकल एसेट्स, बायोलॉजिकल एसेट्स तो ये है ना, हाँ बायोलॉजिकल एसेट तो रह गए हमारे।
Yes sir.
मैंगो फ्रूट्स लगे हुए हैं, वेटनिंग राइपनिंग, तो जो मैंगो फ्रूट्स लगे हुए हैं ना, लगे हुए वो बायोलॉजिकल एसेट हैं, इसलिए इस बात को भी छोड़ो, इस बात को भी छोड़ो। मैंगो फ्रूट्स जो लगे हुए हैं उनके fair value minus cost to sell, पंद्रह सौ आ रहा होगा इधर। ये वाला पंद्रह सौ देख लो नीचे, ये वाला पंद्रह सौ आ रहा है।
ठीक है सर।
क्लियर? तो ये बैलेंस शीट में तीनों चीजें अलग अलग जानी थी। क्लियर? ओवर। अल्लाह हाफिज।